यदि आप अपने दोस्तों, सहपाठियों या रिश्तेदारों का निरीक्षण करें तो आप पाएंगे कि वे एक दूसरे से कैसे भिन्न हैं, जिस तरह से वे देखते हैं, सीखते हैं और सोचते हैं, साथ ही विभिन्न कार्यों पर उनके प्रदर्शन में भी। जीवन के हर क्षेत्र में ऐसे व्यक्तिगत अंतर देखे जा सकते हैं। ये स्पष्ट है कि लोग एक दूसरे से भिन्न हैं। कक्षा 11 में आपने मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के बारे में सीखा है जिनका मानव व्यवहार को समझने के लिए प्रयोग किया जाता है। हमें यह भी जानने की आवश्यकता है कि लोग कैसे भिन्न होते हैं, इन भिन्नताओं के कारण क्या होते हैं और इस तरह के अंतरों का मूल्यांकन कैसे किया जा सकता है। आपको याद होगा कि कैसे गैल्टन के समय से ही आधुनिक मनोविज्ञान का एक मुख्य सरोकार व्यक्तिगत भिन्नताओं का अध्ययन रहा है। यह अध्याय आपको व्यक्तिगत भिन्नताओं के कुछ मूलभूत सिद्धांतों से परिचित कराएगा। सबसे लोकप्रिय मनोवैज्ञानिक विशेषताओं में से एक जो मनोवैज्ञानिकों के लिए रुचि कर रही है, वह है इंटेलिजेंस। लोग जटिल विचारों को समझने, पर्यावरण के अनुकूल होने, अनुभव से सीखने, तर्क के विभिन्न रूपों में संलग्न होने और बाधाओं को दूर करने की क्षमता में एक दूसरे से भिन्न होते हैं। इस अध्याय में आप बुद्धि की प्रकृति, बुद्धि की बदलती परिभाषाएं, बुद्धि में सांस्कृतिक अंतर, लोगों की बौद्धिक दक्षताओं में विविधता और विविधता और विशेष योग्यताओं या योग्यताओं की प्रकृति का अध्ययन करेंगे। मानव कार्यप्रणाली में वैयक्तिक विभिन्नताएं सभी प्रजातियों में और सभी प्रजातियों में वैयक्तिक विभिन्नताएं सामान्य हैं। विविधताएं प्रकृति में रंग और सुंदरता जोड़ती हैं। एक पल के लिए अपने आसपास की दुनिया के बारे में सोचें जहां प्रत्येक वस्तु एक ही रंग की हो, जैसे लाल या नीला या हरा। दुनिया आपको कैसी लगेगी? निश्चित रूप से सुंदर नहीं। क्या आप ऐसी दुनिया में रहना पसंद करेंगे? पूरी संभावना है कि आपका उत्तर नहीं होगा। वस्तुओं की तरह लोगों में भी लक्षणों के विभिन्न संयोजन होते हैं। परिवर्तनशीलता प्रकृति का एक तथ्य है और व्यक्ति इसके अपवाद नहीं है। वे शारीरिक विशेषताओं जैसे ऊंचाई, वजन, ताकत, बालों का रंग आदि के संदर्भ में भिन्न होते हैं। वे मनोवैज्ञानिक आयामों के साथ भी भिन्न होते हैं। वे बुद्धिमान या सुस्त, प्रभावशाली या विनम्र, रचनात्मक या इतने रचनात्मक नहीं, बाहर जाने वाले या पीछे हटने वाले आदि हो सकते हैं। विविधताओं की सूची अंतहीन हो सकती है। एक व्यक्ति में अलग अलग लक्षण अलग अलग डिग्री में मौजूद हो सकते हैं। इस अर्थ में हम में से प्रत्येक अद्वितीय है क्योंकि वह विभिन्न गुणों के एक विशिष्ट संयोजन का उदाहरण देता है। वह प्रश्न जो आप पूछना चाहेंगे कि लोग कैसे और क्यों भिन्न होते हैं, वास्तव में ये वैयक्तिक भिन्नताओं के अध्ययन का विषय है। मनोवैज्ञानिकों के लिए व्यक्तिगत अंतर लोगों की विशेषताओं और व्यवहार पैटर्न के बीच विशिष्टता और विविधताओं को संदर्भित करता है। जबकि कई मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि हमारे व्यवहार हमारे व्यक्तिगत गुणों से प्रभावित होते हैं, कुछ अन्य का मानना है कि हमारे व्यवहार स्थितिजन्य कारकों से अधिक प्रभावित होते हैं। इस बात के दृष्टिकोण को स्थितिवाद के रूप में जाना जाता है, जो बताता है कि जिन स्थितियों और परिस्थितियों में किसी को रखा गया है, वे किसी के व्यवहार को प्रभावित करते हैं। एक व्यक्ति जो आमतौर पर आक्रामक होता है, अपने शीर्ष बॉस की उपस्थिति में विनम्र व्यवहार कर सकता है। कभी कभी स्थितिजन्य प्रभाव इतने शक्तिशाली होते हैं कि अलग अलग व्यक्तित्व लक्षणों वाले व्यक्ति लगभग उसी तरह से उनका जवाब देते हैं। स्थितिवादी परिप्रेक्ष्य मानव व्यवहार को बाहरी कारकों के प्रभाव के परिणामस्वरूप अपेक्षाकृत अधिक देखता है। मनोवैज्ञानिक विशेषताओं का आकलन मनोवैज्ञानिक गुण बहुत ही सरल घटनाओं में शामिल होते हैं, जैसे किसी उत्तेजना पर प्रतिक्रिया करने में लगने वाला समय, यानी प्रतिक्रिया समय और खुशी जैसी अत्यधिक वैश्विक अवधारणाओं में भी। मूल्यांकन किए जा सकने वाले मनोवैज्ञानिक गुणों की संख्या को गिनना और निर्दिष्ट करना कठिन है। आकलन एक मनोवैज्ञानिक विशेषता को समझने में पहला कदम है। मूल्यांकन व्यक्तियों की मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के मापन और उनके मूल्यांकन को संदर्भित करता है, अक्सर तुलना के कुछ मानकों के संदर्भ में कई तरीकों का उपयोग करते हुए। किसी व्यक्ति में कोई भी गुण तभी कहा जा सकता है जब उसे वैज्ञानिक पद्धतियों से मापा जा सके। उदाहरण के लिए, जब हम कहते हैं हरीश प्रभावशाली है, तो हम हरीश में प्रभुत्व की डिग्री की बात कर रहे हैं। ये कथन उनके प्रभुत्व के हमारे अपने आकलन पर आधारित है। हमारा मूल्यांकन अनौपचारिक या औपचारिक हो सकता है। औपचारिक मूल्यांकन वस्तुनिष्ठ, मानकीकृत और संगठित होता है।
दूसरी ओर, अनौपचारिक मूल्यांकन एक मामले से दूसरे मामले में और एक मूल्यांकनकर्ता से दूसरे में भिन्न होता है और इसलिए व्यक्तिपरक व्याख्याओं के लिए खुला है। मनोवैज्ञानिकों को मनोवैज्ञानिक विशेषताओं का औपचारिक मूल्यांकन करने के लिए प्रशिक्षित किया जाता है। एक बार मूल्यांकन हो जाने के बाद हम इस जानकारी का उपयोग भविष्यवाणी करने के लिए कर सकते हैं कि हरीश भविष्य में कैसा व्यवहार करेगा। हम भविष्यवाणी कर सकते हैं कि हरीश अगर एक टीम का नेतृत्व करने का मौका दिया जाता है तो सबसे अधिक संभावना एक सत्तावादी नेता होगी। यदि अनुमानित परिणाम वह नहीं है जो हम चाहते हैं तो हम हरीश के व्यवहार में बदलाव लाने के लिए हस्तक्षेप करना चाह सकते हैं। मूल्यांकन के लिए चुनी गई विशेषता हमारे उद्देश्य पर निर्भर करती है। एक कमजोर छात्र को परीक्षाओं में अच्छा प्रदर्शन करने में मदद करने के लिए हम उसकी बौद्धिक ताकत और कमजोरियों का आकलन कर सकते हैं। यदि कोई व्यक्ति अपने परिवार और पड़ोस के सदस्यों के साथ तालमेल बिठाने में विफल रहता है तो हम उसके व्यक्तित्व की विशेषताओं का आकलन करने पर विचार कर सकते हैं। एक खराब प्रेरित व्यक्ति के लिए हम उसकी रुचियों और प्राथमिकताओं का आकलन कर सकते हैं। मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन व्यक्तियों की क्षमताओं, व्यवहारों और व्यक्तिगत गुणों का मूल्यांकन करने के लिए व्यवस्थित परीक्षण प्रक्रियाओं का उपयोग करता है। मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के कुछ क्षेत्र मनोवैज्ञानिक विशेषताएं रैखिक या एक आयामी नहीं हैं। वे जटिल हैं और आयामों के संदर्भ में व्यक्त किए गए हैं। एक रेखा कई बिंदुओं का योग मात्र है। बिंदु कोई स्थान नहीं घेरता। लेकिन एक डिब्बे के बारे में सोचो, ये जगह घेरता है। इसे केवल इसके तीन आयामों, यानी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के संदर्भ में वर्णित किया जा सकता है। मनोवैज्ञानिक गुणों के मामले में भी ऐसा ही है। वे आमतौर पर बहुआयामी होते हैं। यदि आप किसी व्यक्ति का पूर्ण मूल्यांकन करना चाहते हैं तो आपको यह आकलन करना होगा कि वह विभिन्न डोमेन या क्षेत्रों जैसे संज्ञानात्मक, भावनात्मक, सामाजिक आदि में कैसे कार्य करता है। इस अध्याय में हम कुछ महत्वपूर्ण विशेषताओं पर चर्चा करेंगे जो कि मनोवैज्ञानिकों के लिए रुचि। इन विशेषताओं को मनोवैज्ञानिक साहित्य में प्रयुक्त परीक्षणों की किस्मों के आधार पर वर्गीकृत किया गया है। वन इंटेलिजेंस दुनिया को समझने, तर्कसंगत रूप से सोचने और चुनौतियों का सामना करने पर उपलब्ध संसाधनों का प्रभावी ढंग से उपयोग करने की वैश्विक क्षमता है। बुद्धि परीक्षण किसी व्यक्ति की सामान्य संज्ञानात्मक क्षमता का एक वैश्विक माप प्रदान करते हैं, जिसमें स्कूली शिक्षा से लाभ की क्षमता भी शामिल है। आमतौर पर कम बुद्धि वाले छात्रों के स्कूल से संबंधित परीक्षाओं में इतना अच्छा प्रदर्शन करने की संभावना नहीं होती है, लेकिन जीवन में उनकी सफलता केवल उनके बुद्धि परीक्षण के अंकों से जुड़ी नहीं होती है। टू योग्यता कौशल प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति की अंतर्निहित क्षमता को संदर्भित करती है। एप्टीट्यूड टेस्ट का उपयोग ये भविष्यवाणी करने के लिए किया जाता है कि यदि उचित वातावरण और प्रशिक्षण दिया जाए तो कोई व्यक्ति क्या कर पाएगा। उच्च यांत्रिक योग्यता वाला व्यक्ति उपयुक्त प्रशिक्षण से लाभ प्राप्त कर सकता है और एक इंजीनियर के रूप में अच्छा कर सकता है। इसी प्रकार उच्च भाषा योग्यता रखने वाले व्यक्ति को एक अच्छा लेखक बनने के लिए प्रशिक्षित किया जा सकता है। थ्री रुचि एक व्यक्ति की दूसरों के सापेक्ष एक या अधिक विशिष्ट गतिविधियों में संलग्न होने की प्राथमिकता है। छात्रों की रुचियों का आकलन ये तय करने में मदद कर सकता है कि वे किन विषयों या पाठ्यक्रमों को आराम से और आनंद के साथ अपना सकते हैं। रुचियों का ज्ञान हमें चुनाव करने में मदद करता है जो जीवन संतुष्टि और नौकरियों पर प्रदर्शन को बढ़ावा देता है। फोर व्यक्तित्व का तात्पर्य किसी व्यक्ति की अपेक्षाकृत स्थायी विशेषताओं से है जो उसे दूसरों से अलग बनाती है। व्यक्तित्व परीक्षण किसी व्यक्ति की अनूठी विशेषताओं का आकलन करने का प्रयास करते हैं, उदा। चाहे कोई प्रभावी हो या विनम्र, बहिर्मुखी हो या पीछे हटने वाला, मूडी या भावनात्मक रूप से स्थिर आदि। व्यक्तित्व मूल्यांकन हमें किसी व्यक्ति के व्यवहार की व्याख्या करने और यह अनुमान लगाने में मदद करता है कि वह भविष्य में कैसा व्यवहार करेगा। फाइव मूल्य व्यवहार के एक आदर्श तरीके के बारे में स्थायी विश्वास है। मूल्य रखने वाला व्यक्ति जीवन में अपने कार्यों का मार्गदर्शन करने के लिए और दूसरों का न्याय करने के लिए भी एक मानक निर्धारित करता है। मूल्य मूल्यांकन में हम किसी व्यक्ति के प्रमुख मूल्यों जैसे राजनीतिक, धार्मिक, सामाजिक या आर्थिक को निर्धारित करने का प्रयास करते हैं। मूल्यांकन के तरीके मनोवैज्ञानिक मूल्यांकन के लिए कई तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है।
इनमें से कुछ विधियों के बारे में आपने कक्षा 11 में सीखा है। आइए हम उनकी प्रमुख विशेषताओं को याद करें। मनोवैज्ञानिक परीक्षण किसी व्यक्ति की मानसिक और या व्यवहार संबंधी विशेषताओं का एक वस्तुनिष्ठ और मानकीकृत माप है। ऊपर वर्णित मनोवैज्ञानिक विशेषताओं जैसे बुद्धि, योग्यता आदि के सभी आयामों को मापने के लिए वस्तुनिष्ठ परीक्षण विकसित किए गए हैं। नैदानिक निदान, मार्गदर्शन, कर्मियों के चयन, नियुक्ति और प्रशिक्षण के प्रयोजनों के लिए इन परीक्षणों का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के अलावा मनोवैज्ञानिकों ने कुछ प्रक्षेपी परीक्षण भी विकसित किए हैं, विशेष रूप से व्यक्तित्व के मूल्यांकन के लिए। इनके बारे में आप अध्याय टू में जानेंगे। साक्षात्कार में एक से एक आधार पर एक व्यक्ति से जानकारी प्राप्त करना शामिल है। आप इसका उपयोग तब देख सकते हैं जब एक परामर्शदाता एक ग्राहक के साथ बातचीत करता है, एक विक्रेता किसी विशेष उत्पाद की उपयोगिता के बारे में घर घर जाकर सर्वेक्षण करता है, एक नियोक्ता अपने संगठन के लिए कर्मचारियों का चयन करता है, या एक पत्रकार मुद्दों पर महत्वपूर्ण लोगों का साक्षात्कार लेता है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व के केस स्टडी व्यक्ति के मनोवैज्ञानिक गुणों, उसके मनोसामाजिक और भौतिक वातावरण के संदर्भ में मनोवैज्ञानिक इतिहास के संदर्भ में व्यक्ति का गहन अध्ययन है। नैदानिक मनोवैज्ञानिकों द्वारा केस स्टडी का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है। महान लोगों के जीवन का केस विश्लेषण भी उनके जीवन के अनुभवों से सीखने के इच्छुक लोगों के लिए अत्यधिक रोशन करने वाला हो सकता है। केस स्टडी विभिन्न तरीकों से उत्पन्न डेटा पर आधारित होते हैं, उदा। साक्षात्कार, अवलोकन, प्रश्नावली, मनोवैज्ञानिक परीक्षण आदि। अवलोकन में वास्तविक समय में स्वाभाविक रूप से होने वाली व्यवहार संबंधी घटनाओं को रिकॉर्ड करने के लिए व्यवस्थित, संगठित और वस्तुनिष्ठ प्रक्रियाओं को शामिल करना शामिल है। माँ बच्चे की बातचीत जैसी कुछ घटनाओं का अवलोकन के माध्यम से आसानी से अध्ययन किया जा सकता है। अवलोकन विधियों के साथ प्रमुख समस्या यह है कि पर्यवेक्षक का स्थिति पर बहुत कम नियंत्रण होता है और रिपोर्ट पर्यवेक्षक की व्यक्तिपरक व्याख्याओं से ग्रस्त हो सकती है। सेल्फ रिपोर्ट एक तरीका है जिसमें एक व्यक्ति अपने बारे में तथ्यात्मक जानकारी प्रदान करता है और या राय, विश्वास आदि जो वह रखता है। इस तरह की जानकारी साक्षात्कार अनुसूची या प्रश्नावली, मनोवैज्ञानिक परीक्षण या व्यक्तिगत डायरी का उपयोग करके प्राप्त की जा सकती है। इंटेलिजेंस इंटेलिजेंस एक महत्वपूर्ण निर्माण है जो ये जानने के लिए नियोजित है कि लोग एक दूसरे से कैसे भिन्न होते हैं। यह इस बात की भी समझ प्रदान करता है कि लोग जिस वातावरण में रहते हैं, उसके अनुसार अपने व्यवहार को कैसे ढालते हैं। इस भाग में आप बुद्धि के विभिन्न रूपों के बारे में पढ़ेंगे। बुद्धि की मनोवैज्ञानिक धारणा बुद्धि की सामान्य संवेदनात्मक धारणा से काफी अलग है। यदि आप एक बुद्धिमान व्यक्ति को देखते हैं तो आप उसमें मानसिक सतर्कता, तैयार बुद्धि, सीखने में तेजी और रिश्तों को समझने की क्षमता जैसे गुणों को देख सकते हैं। ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी ने बुद्धि को समझने, सीखने, समझने और जानने की शक्ति के रूप में व्याख्या की है। प्रारंभिक बुद्धि सिद्धांतकारों ने भी बुद्धि को परिभाषित करने में इन विशेषताओं का उपयोग किया। अल्फ्रेड बिनेट बुद्धि पर काम करने वाले पहले मनोवैज्ञानिकों में से एक थे। उन्होंने बुद्धिमत्ता को अच्छी तरह से न्याय करने, अच्छी तरह से समझने और अच्छी तरह से तर्क करने की क्षमता के रूप में परिभाषित किया। वेचिस्लर, जिनके बुद्धि परीक्षण सबसे व्यापक रूप से उपयोग किए जाते हैं, ने बुद्धि को इसकी कार्यक्षमता के संदर्भ में समझा, अर्थात पर्यावरण के अनुकूलन के लिए इसका मूल्य। उन्होंने इसे तर्कसंगत रूप से सोचने, उद्देश्यपूर्ण तरीके से कार्य करने और अपने पर्यावरण के साथ प्रभावी ढंग से निपटने के लिए एक व्यक्ति की वैश्विक और समग्र क्षमता के रूप में परिभाषित किया। गार्डनर और स्टर्नबर्ग जैसे अन्य मनोवैज्ञानिकों ने सुझाव दिया है कि एक बुद्धिमान व्यक्ति न केवल पर्यावरण के अनुकूल होता है, बल्कि इसे सक्रिय रूप से संशोधित या आकार भी देता है। जब हम बुद्धि के कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांतों पर चर्चा करेंगे तो आप बुद्धि की अवधारणा और ये कैसे विकसित हुआ, इसे समझने में सक्षम होंगे। गतिविधि 1.1 बुद्धिमान व्यक्तियों के गुणों की खोज वन। आपके सहपाठियों में सबसे बुद्धिमान कौन है? अपने मन की आंखों से उसके बारे में सोचें और उस व्यक्ति का वर्णन करने वाले कुछ शब्द वाक्यांश लिखें। टू। अपने आसपास के वातावरण में थ्री अन्य व्यक्तियों के बारे में सोचें जिन्हें आप बुद्धिमान मानते हैं और प्रत्येक के गुणों का वर्णन करते हुए कुछ शब्द वाक्यांश लिखें।
थ्री, आइटम संख्या में आपने जो लिखा है उसके संदर्भ में नए परिवर्धन का न्याय करें। वन, फोर, उन सभी विशेषताओं की सूची बनाएँ जिन्हें आप बुद्धिमान व्यवहारों की अभिव्यक्ति मानते हैं। इन विशेषताओं का उपयोग करके एक परिभाषा तैयार करने का प्रयास करें। फाइव, अपने सहपाठियों और शिक्षक के साथ अपनी रिपोर्ट पर चर्चा करें। सिक्स, बुद्धिमत्ता के बारे में शोधकर्ताओं का क्या कहना है, इसकी तुलना करें। बुद्धि के सिद्धांत मनोवैज्ञानिकों ने बुद्धि के कई सिद्धांत प्रस्तावित किए हैं। सिद्धांतों को मोटे तौर पर वर्गीकृत किया जा सकता है या तो साइकोमेट्रिक संरचनात्मक दृष्टिकोण या सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करते हैं। मनोमितीय दृष्टिकोण बुद्धि को योग्यताओं का समुच्चय मानता है। ये संज्ञानात्मक क्षमताओं के एकल सूचकांक के संदर्भ में व्यक्ति के प्रदर्शन को व्यक्त करता है। दूसरी ओर, सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोण उन प्रक्रियाओं का वर्णन करता है जिनका उपयोग लोग बौद्धिक तर्क और समस्या समाधान में करते हैं। इस दृष्टिकोण का प्रमुख ध्यान इस बात पर है कि एक बुद्धिमान व्यक्ति कैसे कार्य करता है। बुद्धि की संरचना या इसके अंतर्निहित आयामों पर ध्यान केंद्रित करने के बजाय, सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोण बुद्धिमान व्यवहार के अंतर्निहित संज्ञानात्मक कार्यों का अध्ययन करने पर जोर देता है। हम इन दृष्टिकोणों के कुछ प्रतिनिधि सिद्धांतों पर चर्चा करेंगे। हमने ऊपर उल्लेख किया है कि अल्फ्रेड बिनेट पहले मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने मानसिक संचालन के संदर्भ में बुद्धि की अवधारणा को औपचारिक रूप देने का प्रयास किया। उनसे पहले हम विभिन्न सांस्कृतिक परंपराओं में उपलब्ध विभिन्न दार्शनिक ग्रंथों में सामान्य तरीकों से वर्णित बुद्धि की धारणा पाते हैं। बिनेट का बुद्धि का सिद्धांत बल्कि सरल था क्योंकि ये कम बुद्धिमान व्यक्तियों से अधिक बुद्धिमान को अलग करने में उनकी रुचि से उत्पन्न हुआ था। इसलिए उन्होंने बुद्धि को एक समान क्षमताओं के समूह के रूप में अवधारणाबद्ध किया, जिसका उपयोग किसी व्यक्ति के वातावरण में किसी भी या हर समस्या को हल करने के लिए किया जा सकता है। उनके बुद्धि के सिद्धांत को यूनी या बुद्धि का एक कारक सिद्धांत कहा जाता है। ये सिद्धांत तब विवादित हो गया जब मनोवैज्ञानिकों ने व्यक्तियों के डेटा का विश्लेषण करना शुरू किया, जिसे बिनेट के परीक्षण का उपयोग करके एकत्र किया गया था। 1927 में चार्ल्स स्पीयरमैन ने कारक विश्लेषण नामक एक सांख्यिकीय पद्धति को नियोजित करते हुए बुद्धिमत्ता के दो कारक सिद्धांत का प्रस्ताव रखा। उन्होंने दिखाया कि बुद्धि में एक सामान्य कारक जी कारक और कुछ विशिष्ट कारक एस कारक शामिल होते हैं। जी फैक्टर में मानसिक ऑपरेशन शामिल है जो सभी प्रदर्शनों के लिए प्राथमिक और सामान्य है। उन्होंने कहा कि जी फैक्टर के अलावा भी कई विशिष्ट योग्यताएँ होती हैं। ये उसमें समाहित है जिसे उन्होंने एस फैक्टर कहा था। उत्कृष्ट गायक, आर्किटेक्ट, वैज्ञानिक और एथलीट जी फैक्टर पर उच्च हो सकते हैं, लेकिन इसके अलावा उनके पास विशिष्ट क्षमताएँ होती हैं जो उन्हें अपने संबंधित डोमेन में उत्कृष्टता प्रदान करने की अनुमति देती हैं। स्पीयरमैन के सिद्धांत का अनुसरण लुई थर्स्टन के सिद्धांत ने किया। उन्होंने प्राथमिक मानसिक क्षमताओं के सिद्धांत का प्रस्ताव रखा। इसमें कहा गया है कि बुद्धि में सात प्राथमिक क्षमताएँ होती हैं, जिनमें से प्रत्येक दूसरों से अपेक्षाकृत स्वतंत्र होती है। ये प्राथमिक क्षमताएँ हैं आई मौखिक समझ, शब्दों, अवधारणाओं और विचारों के अर्थ को समझना, ई संख्यात्मक क्षमताएँ, संख्यात्मक और कंप्यूटेशनल कौशल में गति और सटीकता, ई स्थानिक संबंध, विजुअलाइजिंग पैटर्न और रूप, आई वी अवधारणात्मक गति, विवरण को समझने की गति, वी शब्द प्रवाह, धारा प्रवाह और लचीले ढंग से शब्दों का उपयोग करना, वी मेमोरी, जानकारी को याद करने में सटीकता और वी आगमनात्मक तर्क, प्रस्तुत तथ्यों से सामान्य नियम प्राप्त करना। आर्थर जेनसेन ने बुद्धि के एक पदानुक्रमित मॉडल का प्रस्ताव दिया जिसमें दो स्तरों पर काम करने वाली क्षमताएँ शामिल हैं, जिन्हें लेवल I और लेवल टू कहा जाता है। स्तर आई सहयोगी शिक्षा है जिसमें आउटपुट कमोबेश इनपुट के समान होता है, जैसे रटना, सीखना और स्मृति। स्तर टू, जिसे संज्ञानात्मक क्षमता कहा जाता है, में उच्च क्रम के कौशल शामिल होते हैं क्योंकि वे प्रभावी आउटपुट उत्पन्न करने के लिए इनपुट को बदलते हैं। जेपी गिलफोर्ड ने स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलेक्ट मॉडल का प्रस्ताव रखा, जो तीन आयामों के बीच बौद्धिक लक्षणों को वर्गीकृत करता है, संचालन, सामग्री और उत्पाद। संचालन वह है जो प्रतिवादी करता है। इनमें अनुभूति, memory recording, memory retention, divergent production, convergent production और मूल्यांकन शामिल है।
सामग्री सामग्री या जानकारी की प्रकृति को संदर्भित करती है, जिस पर बौद्धिक संचालन किया जाता है। इनमें दृश्य, श्रवण, प्रतीकात्मक जैसे अक्षर, संख्या, शब्दार्थ जैसे शब्द और व्यवहारिक जैसे लोगों के व्यवहार, दृष्टिकोण, जरूरतों आदि के बारे में जानकारी शामिल है। उत्पाद उस रूप को संदर्भित करते हैं जिसमें प्रतिवादी द्वारा सूचना को संसाधित किया जाता है। उत्पादों को इकाइयों, वर्गों, संबंधों, प्रणालियों, परिवर्तनों और निहितार्थों में वर्गीकृत किया गया है। चूँकि इस वर्गीकरण गिलफोर्ड 1988 में 6 फीट 5 फीट 6 श्रेणियां शामिल हैं, इसलिए मॉडल में 180 सेल है। प्रत्येक कोशिका से कम से कम एक कारक या क्षमता होने की अपेक्षा की जाती है। कुछ कोशिकाओं में एक से अधिक कारक हो सकते हैं। प्रत्येक कारक को तीनों आयामों के संदर्भ में वर्णित किया गया है। उपर्युक्त सिद्धांत बुद्धिमान व्यवहार को समझने के लिए साइकोमेट्रिक दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करते हैं। मल्टीपल इंटेलिजेंस का सिद्धांत हॉवर्ड गार्डनर ने मल्टीपल इंटेलिजेंस के सिद्धांत का प्रस्ताव दिया। उनके अनुसार बुद्धि एक इकाई नहीं है, बल्कि विशिष्ट प्रकार की बुद्धिमताएं मौजूद है। इनमें से प्रत्येक बुद्धि एक दूसरे से स्वतंत्र है। इसका मतलब यह है कि यदि कोई व्यक्ति एक प्रकार की बुद्धि प्रदर्शित करता है तो यह जरूरी नहीं कि अन्य प्रकार की बुद्धि पर उच्च या निम्न होने का संकेत दे। गार्डनर ने यह भी बताया कि किसी समस्या का समाधान खोजने के लिए विभिन्न प्रकार की बुद्धिमताएं परस्पर क्रिया करती हैं और एक साथ काम करती हैं। गार्डनर ने अत्यंत प्रतिभाशाली व्यक्तियों का अध्ययन किया जिन्होंने अपने अपने क्षेत्रों में असाधारण क्षमता दिखाई थी और आठ प्रकार की बुद्धि का वर्णन किया। ये इस प्रकार हैं। भाषा एक भाषा का निर्माण और उपयोग करने की क्षमता, यह अपनी सोच को व्यक्त करने और दूसरों को समझने के लिए धारा प्रवाह और लचीले ढंग से भाषा का उपयोग करने की क्षमता है। इस बुद्धि पर उच्च व्यक्ति शब्द स्मार्ट होते हैं, अर्थात वे शब्द अर्थ के विभिन्न रंगों के प्रति संवेदनशील होते हैं, मुखर होते हैं और अपने दिमाग में भाषाई चित्र बना सकते हैं। बुद्धि के इस घटक में कवि और लेखक बहुत मजबूत होते हैं। तार्किक गणितीय, तार्किक और गंभीर रूप से सोचने और समस्याओं को हल करने की क्षमता इस प्रकार की बुद्धि से उच्च व्यक्ति तार्किक और गंभीर रूप से सोच सकते हैं। वे अमूर्त तर्क में संलग्न हैं और गणितीय समस्याओं को हल करने के लिए प्रतीकों में हेरफेर कर सकते हैं। इस घटक में वैज्ञानिकों और नोबेल पुरस्कार विजेताओं के मजबूत होने की संभावना है। स्थानिक दृश्य छवियों और पैटर्न बनाने की क्षमता यह मानसिक छवियों को बनाने, उपयोग करने और बदलने में शामिल क्षमताओं को संदर्भित करता है। इस बुद्धि पर उच्च व्यक्ति आसानी से मन में स्थानिक दुनिया का प्रतिनिधित्व कर सकता है। पायलटों, नाविकों, मूर्तिकारों, चित्रकारों, वास्तुकारों, आंतरिक सज्जाकारों और सर्जनों में अत्यधिक विकसित स्थानिक बुद्धि होने की संभावना है। संगीतमय संगीत ताल और पैटर्न बनाने और हेरफेर करने की क्षमता ये संगीत पैटर्न बनाने बनाने और हेरफेर करने की क्षमता है। इस बुद्धि पर उच्च व्यक्ति ध्वनि और कंपन के प्रति और ध्वनियों के नए पैटर्न बनाने में बहुत संवेदनशील होते हैं। शारीरिक काइनेस्थेटिक शरीर के पूरे या कुछ हिस्सों को लचीले ढंग से और रचनात्मक रूप से उपयोग करने की क्षमता इसमें उत्पादों के प्रदर्शन या निर्माण और समस्या समाधान के लिए पूरे शरीर या इसके कुछ हिस्सों का उपयोग होता है। एथलीटों, नर्तकियों, अभिनेताओं, खिलाड़ियों, जिम्नास्टों और सर्जनों में इस प्रकार की बुद्धि होने की संभावना होती है। इंटरपर्सनल दूसरों के व्यवहार के सूक्ष्म पहलुओं को समझने की क्षमता यह अन्य लोगों के उद्देश्यों, भावनाओं और व्यवहारों को समझने की क्षमता है ताकि दूसरों के साथ एक सहज संबंध में बन सके। मनोवैज्ञानिकों, परामर्शदाताओं, राजनेताओं, सामाजिक कार्यकर्ताओं और धार्मिक नेताओं के पास उच्च अंतर्वैयक्तिक बुद्धि होने की संभावना होती है। इंट्रापर्सनल अपनी भावनाओं, उद्देश्यों और इच्छाओं को समझने की क्षमता ये किसी की आंतरिक शक्तियों और सीमाओं के ज्ञान को संदर्भित करता है और उस ज्ञान का उपयोग दूसरों से प्रभावी ढंग से संबंधित करने के लिए करता है।
इस क्षमता से उच्च व्यक्तियों में अपनी पहचान, मानव अस्तित्व और जीवन के अर्थ के बारे में बेहतर संवेदनशीलता होती है। दार्शनिक और आध्यात्मिक नेता इस प्रकार की बुद्धि के उदाहरण प्रस्तुत करते हैं। प्राकृतिक प्राकृतिक दुनिया की विशेषताओं की पहचान करने की क्षमता, इसमें प्राकृतिक दुनिया के साथ हमारे संबंधों के बारे में पूरी जागरूकता शामिल है। ये वनस्पतियों और जीवों की विभिन्न प्रजातियों की सुंदरता को पहचानने और प्राकृतिक दुनिया में सूक्ष्म भेदभाव करने में उपयोगी है। शिकारी, किसान, पर्यटक, वनस्पति विज्ञानी, प्राणी विज्ञानी और पक्षी देखने वालों में प्रकृतिवादी बुद्धि अधिक होती है। बुद्धि का त्रितंत्रीय सिद्धांत रॉबर्ट स्टर्नबर्ग 1985 ने बुद्धि के त्रितंत्रीय सिद्धांत का प्रस्ताव रखा। स्टर्नबर्ग बुद्धि को किसी के लक्ष्यों और किसी के समाज और संस्कृति को पूरा करने के लिए पर्यावरण को अनुकूलित करने, आकार देने और पर्यावरण का चयन करने की क्षमता के रूप में देखते हैं। इस सिद्धांत के अनुसार तीन बुनियादी प्रकार की बुद्धि है, घटक, अनुभवात्मक और प्रासंगिक। बुद्धि के त्रिचापीय सिद्धांत के तत्वों को चित्र 1.1 में दिखाया गया है। कंपोनेंटियल इंटेलिजेंस, कंपोनेंटियल या एनालिटिकल इंटेलिजेंस समस्याओं को हल करने के लिए सूचना का विश्लेषण है। इस क्षमता के उच्च स्तर वाले व्यक्ति विश्लेषणात्मक और गंभीर रूप से सोचते हैं और स्कूलों में सफल होते हैं। इस बुद्धि के तीन घटक हैं, प्रत्येक एक अलग कार्य करता है। पहला ज्ञान प्राप्ति घटक है, जो चीजों को करने के तरीकों को सीखने और हासिल करने के लिए जिम्मेदार है। दूसरा मेटा या उच्च क्रम घटक है, जिसमें योजना बनाना शामिल है कि क्या करना है और कैसे करना है। तीसरा प्रदर्शन घटक है, जिसमें वास्तव में चीजों को करना शामिल है। अनुभवात्मक बुद्धि, अनुभवात्मक या रचनात्मक बुद्धि पिछले अनुभवों का उपयोग रचनात्मक रूप से उपन्यास समस्याओं को हल करने में शामिल है। यह रचनात्मक प्रदर्शन में परिलक्षित होता है। इस पहलू पर उच्च व्यक्ति विभिन्न अनुभवों को नई खोज और आविष्कार करने के लिए एक मूल तरीके से एकीकृत करते हैं। वे जल्दी से पता लगा लेते हैं कि दी गई स्थिति में कौन सी जानकारी महत्वपूर्ण है। गतिविधि 1.2 फीट प्रैक्टिकल ट्रैक पर आपका अभी अभी स्कूल कॉलेज में दाखिला हुआ है। आप पूरे वर्ष के दौरान तीन परीक्षाएं देंगे। आप ईमानदारी से पाठ्यक्रम में उच्च अंक प्राप्त करना चाहते हैं। निम्नलिखित में से प्रत्येक क्रिया में आपके शामिल होने की कितनी संभावना है? कार्रवाई के निम्नलिखित पाठ्यक्रमों को रैंक करें। अपने उत्तर का अपने सहपाठियों के उत्तर से मिलान कीजिए। कक्षाओं में नियमित रूप से भाग लें। साप्ताहिक चर्चा के लिए अपने दोस्तों के साथ अध्ययन समूह बनाएं। कक्षा में विस्तृत नोट्स लें। किसी ट्यूटोरियल कोचिंग सेंटर से जुड़ें। प्रत्येक अध्याय के लिए लिखित नोट्स तैयार करें। पाठ्यपुस्तक के अध्यायों को अच्छी तरह से पढ़ें। पिछले तीन वर्षों के प्रश्नों को हल करें। कक्षा के बाद अपने शिक्षक से बात करें। प्रासंगिक बुद्धि, प्रासंगिक या व्यवहारिक बुद्धि में दैनिक आधार पर सामने आने वाली पर्यावरणीय मांगों से निपटने की क्षमता शामिल है। इसे स्ट्रीट स्मार्टनेस या बिजनेस सेंस कहा जा सकता है। इस पहलू पर उच्च व्यक्ति आसानी से अपने वर्तमान परिवेश के अनुकूल हो जाते हैं या मौजूदा वातावरण की तुलना में अधिक अनुकूल वातावरण का चयन करते हैं या अपनी आवश्यकताओं के अनुरूप पर्यावरण को संशोधित करते हैं। इसलिए ये जीवन में सफल होते हैं। स्टर्नबर्ग का बुद्धि का त्रैमासिक सिद्धांत बुद्धि को समझने के लिए सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करता है। योजना, ध्यान, उत्तेजना और एक साथ क्रमिक पास इंटेलिजेंस का मॉडल। यह मॉडल जेपी दास, जैक नागलियरी और किर्बी 1994 द्वारा विकसित किया गया है। इस मॉडल के अनुसार बौद्धिक गतिविधि में तीन न्यूरोलॉजिकल सिस्टम के अन्योन्याश्रित कामकाज शामिल होते हैं, जिन्हें मस्तिष्क की कार्यात्मक इकाइयां कहा जाता है। ये इकाइयां क्रमशः उत्तेजना, ध्यान, कोडिंग या प्रसंस्करण और योजना के लिए जिम्मेदार है। उत्तेजना, ध्यान, उत्तेजना की स्थिति किसी भी व्यवहार के लिए बुनियादी है क्योंकि ये हमें उत्तेजनाओं में भाग लेने में मदद करती है। उत्तेजना और ध्यान एक व्यक्ति को सूचना संसाधित करने में सक्षम बनाता है। उत्तेजना का इष्टतम स्तर किसी समस्या के प्रासंगिक पहलुओं पर हमारा ध्यान केंद्रित करता है। बहुत अधिक या बहुत कम उत्तेजना अवधान में बाधा उत्पन्न करेगी। उदाहरण के लिए, जब आपको आपके शिक्षक द्वारा एक परीक्षा के बारे में बताया जाता है जिसे वह आयोजित करने की योजना बना रहा है, तो यह आपको विशिष्ट अध्यायों में भाग लेने के लिए प्रेरित करेगा। उत्तेजना आपको अध्यायों की सामग्री को पढ़ने, सीखने और संशोधित करने पर अपना ध्यान केंद्रित करने के लिए मजबूर करती है।
एक साथ और क्रमिक प्रसंस्करण, आप सूचना को अपनी ज्ञान प्रणाली में एक साथ या क्रमिक रूप से एकीकृत कर सकते हैं। एक साथ प्रसंस्करण तब होता है जब आप विभिन्न अवधारणाओं के बीच संबंधों को समझते हैं और उन्हें समझने के लिए सार्थक पैटर्न में एकीकृत करते हैं। उदाहरण के लिए, Raven progressive matrices RPM test में एक डिज़ाइन प्रस्तुत किया जाता है जिसमें से एक भाग को हटा दिया गया है। आपको उन छह विकल्पों में से एक को चुनना होगा जो डिज़ाइन को सर्वोत्तम रूप से पूरा करता हो। एक साथ प्रसंस्करण आपको दिए गए अमूर्त आंकड़ों के बीच अर्थ और संबंध को समझने में मदद करता है। क्रमिक प्रसंस्करण तब होता है जब आप सभी सूचनाओं को क्रमिक रूप से याद करते हैं ताकि एक का स्मरण दूसरे के स्मरण की ओर ले जाए। अंक, अक्षर, गुणन सारणी आदि सीखना क्रमिक प्रसंस्करण के उदाहरण है। नियोजन प्लानिंग ये बुद्धि का एक आवश्यक गुण है। सूचना पर ध्यान देने और संसाधित करने के बाद योजना सक्रिय हो जाती है। ये हमें कार्रवाई के संभावित तरीकों के बारे में सोचने, लक्ष्य तक पहुँचने के लिए उन्हें लागू करने और उनकी प्रभावशीलता का मूल्यांकन करने की अनुमति देता है। यदि कोई योजना काम नहीं करती है तो उसे कार्य या स्थिति की आवश्यकताओं के अनुरूप संशोधित किया जाता है। उदाहरण के लिए, अपने शिक्षक द्वारा निर्धारित परीक्षा देने के लिए आपको लक्ष्य निर्धारित करने होंगे, अध्ययन के लिए एक समय सारणी की योजना बनानी होगी, समस्याओं के मामले में स्पष्टीकरण प्राप्त करना होगा और यदि आप परीक्षा के लिए निर्धारित अध्यायों को हल करने में सक्षम नहीं है तो आपको हो सकता है अपने लक्ष्यों को पूरा करने के लिए अन्य तरीकों के बारे में सोचना, जैसे अधिक समय देना, किसी मित्र के साथ अध्ययन करना आदि। ये पास प्रक्रियाएँ औपचारिक रूप से पढ़ने, लिखने और प्रयोग करके या पर्यावरण से अनौपचारिक रूप से विकसित ज्ञान के आधार पर संचालित होती हैं। ये प्रक्रियाएँ प्रकृति में संवादात्मक और गतिशील हैं। फिर भी प्रत्येक के अपने विशिष्ट कार्य हैं। दास और नागलियरी ने परीक्षणों की एक श्रृंखला भी विकसित की है, जिसे संज्ञानात्मक मूल्यांकन प्रणाली कैस के रूप में जाना जाता है। इसमें मौखिक के साथ साथ गैर मौखिक कार्य शामिल हैं जो बुनियादी संज्ञानात्मक कार्यों को मापते हैं, जिन्हें स्कूली शिक्षा से स्वतंत्र माना जाता है। परीक्षणों की बैटरी 5 से 18 वर्ष की आयु के व्यक्तियों के लिए है। मूल्यांकन के परिणामों का उपयोग सीखने की समस्याओं वाले बच्चों के संज्ञानात्मक घाटे को दूर करने के लिए किया जा सकता है। यह मॉडल बुद्धि के सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व करता है। बुद्धि में व्यक्तिगत अंतर कुछ लोग दूसरों की तुलना में अधिक बुद्धिमान क्यों होते हैं? क्या ये उनकी आनुवंशिकता के कारण है या ये पर्यावरणीय कारकों के प्रभाव के कारण है? आप कक्षा 11 में एक व्यक्ति के विकास में इन कारकों के प्रभाव के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। बुद्धि, प्रकृति और पालन पोषण की परस्पर क्रिया बुद्धि पर वंशानुगत प्रभावों का प्रमाण मुख्य रूप से जुड़वा बच्चों और गोद लिए गए बच्चों पर किए गए अध्ययन से मिलता है। एक साथ पाले गए समान जुड़वा बच्चों की बुद्धि लगभग 0.90 सहसंबद्ध होती है। बचपन में अलग हुए जुड़वा बच्चे भी अपने बौद्धिक व्यक्तित्व और व्यवहार संबंधी विशेषताओं में काफ़ी समानता दिखाते हैं। अलग अलग वातावरण में पाले गए एक जैसे जुड़वा बच्चों की बुद्धिमत्ता 0.72 से संबंधित है, भ्रातृ जुड़वा बच्चों की बुद्धि लगभग 0.60 सहसंबंधित है और भाई बहनों की एक साथ पालन पोषण 0.50 के बारे में सहसंबद्ध है, जबकि भाई बहन अलग अलग 0.25 के बारे में सहसंबंधित है। गोद लिए गए बच्चों के अध्ययन से साक्ष्य की एक और पंक्ति मिलती है, जो दिखाती है कि बच्चों की बुद्धि गोद लेने वाले माता पिता की तुलना में उनके जैविक के समान है। पर्यावरण की भूमिका के संबंध में अध्ययनों ने बताया है कि जैसे जैसे बच्चे उम्र में बढ़ते हैं, उनकी बुद्धि का स्तर उनके दत्तक माता पिता के करीब जाता है। उच्च सामाजिक आर्थिक स्थिति वाले परिवारों में गोद लिए गए वंचित घरों के बच्चे अपने बौद्धिक स्कोर में बड़ी वृद्धि प्रदर्शित करते हैं। इस बात के सबूत हैं कि पर्यावरण की कमी से बुद्धि कम होती है, जबकि समृद्ध पोषण, अच्छी पारिवारिक पृष्ठभूमि और गुणवत्तापूर्ण स्कूली शिक्षा से बुद्धि बढ़ती है। मनोवैज्ञानिकों के बीच एक आम सहमति है कि बुद्धि आनुवंशिकता, प्रकृति और पर्यावरण पोषण की जटिल अंतःक्रिया का एक उत्पाद है।
आनुवंशिकता को सबसे अच्छे रूप में देखा जा सकता है जो एक सीमा निर्धारित करती है जिसके भीतर एक व्यक्ति का विकास वास्तव में पर्यावरण के समर्थन और अवसरों से आकार लेता है। बुद्धि का आकलन 1905 में अल्फ्रेड बिनेट और थियोडोर साइमन ने औपचारिक रूप से बुद्धि को मापने का पहला सफल प्रयास किया। 1908 में जब पैमाने को संशोधित किया गया तो उन्होंने मानसिक आयु एमए की अवधारणा दी, जो किसी व्यक्ति के बौद्धिक विकास का उसके आयु वर्ग के लोगों के सापेक्ष माप है। फाइव वर्ष की मानसिक आयु का अर्थ है कि एक बुद्धि परीक्षण पर बच्चे का प्रदर्शन फाइव वर्ष के बच्चों के समूह के औसत प्रदर्शन स्तर के बराबर होता है। कालानुक्रमिक आयु सी ए जन्म से जैविक आयु है। एक उज्जवल बच्चे का एमए उसके सी ए से अधिक है। सुस्त बच्चे के लिए माँ सी ए से नीचे होता है। मंदता को बिनेट और साइमन द्वारा कालानुक्रमिक आयु से दो मानसिक आयु वर्ष कम होने के रूप में परिभाषित किया गया था। 1912 में एक जर्मन मनोवैज्ञानिक विलियम स्टर्न ने इंटेलिजेंस कोशेंट आईक्यू की अवधारणा तैयार की। आईक्यू का तात्पर्य मानसिक आयु को कालानुक्रमिक आयु से विभाजित करके 100 से गुणा करना है। आईक्यू इक्वल्स 100 संख्या 100 का उपयोग दशमलव बिंदु से बचने के लिए गुणक के रूप में किया जाता है। जब एमएसीए के बराबर होता है तो आईक्यू 100 के बराबर होता है। यदि एमएसीए से अधिक है तो आईक्यू 100 से अधिक है। एमएसीए से कम होने पर आईक्यू 100 से कम हो जाता है। उदाहरण के लिए 12 साल की मानसिक उम्र वाले 10 साल के बच्चे का आईक्यू 120 12 10 फीट 100 होगा। इंटेलिजेंट नंबर कंप्यूटिंग आईक्यू 14 साल के बच्चे की मानसिक उम्र 16 साल के साथ का आईक्यू पता करें। 90 के आईक्यू वाले 12 साल के बच्चे की मानसिक उम्र का पता लगाएँ। जबकि 7 के एमए वाले एक ही बच्चे का आईक्यू 77 10 फीट 100 होगा। जनसंख्या में औसत आईक्यू 100 है, भले ही उम्र कुछ भी हो। आईक्यू स्कोर जनसंख्या में इस तरह से वितरित किए जाते हैं कि अधिकांश लोगों के स्कोर वितरण की मध्य श्रेणी में आते हैं। केवल कुछ ही लोगों के पास या तो बहुत अधिक या बहुत कम अंक होते हैं। आईक्यू स्कोर के लिए आवृत्ति वितरण घंटी के आकार के वक्र का अनुमान लगाता है, जिसे सामान्य वक्र कहा जाता है। इस प्रकार का वितरण केंद्रीय मान के चारों ओर सममित है, जिसे माध्य कहा जाता है। सामान्य वितरण के रूप में आईक्यू स्कोर का वितरण चित्र 1.2 में दिखाया गया है। आबादी में औसत आईक्यू स्कोर 100 है। 90 टू 110 की सीमा में आईक्यू स्कोर वाले लोगों में सामान्य बुद्धि होती है। 70 से कम आईक्यू वाले लोगों को बौद्धिक विकलांगता होने का संदेह है, जबकि 130 से ऊपर आईक्यू वाले व्यक्तियों को असाधारण प्रतिभा वाला माना जाता है। किसी व्यक्ति के आईक्यू स्कोर की व्याख्या तालिका 1.1 के संदर्भ में की जा सकती है। तालिका 1.1 आईक्यू आईक्यू रेंज के आधार पर लोगों का वर्गीकरण 130 से ऊपर की जनसंख्या में वर्णनात्मक लेवल प्रतिशत बहुत बेहतर 2.2 120 टू 130 बेहतर 6.7 110 टू 119 उच्च औसत 16.1 90 टू 109 औसत 50.0 80 टू 89 कम औसत 16.1 70 टू 79 सीमा रेखा 6.7 70 से नीचे बौद्धिक रूप से अक्षम 2.2 चित्र। 1.2 जनसंख्या बुद्धिमान संख्याओं में आईक्यू स्कोर के वितरण को दर्शाने वाला सामान्य वक्र पैटर्न कंप्यूटिंग आईक्यू 16 वर्ष की मानसिक आयु वाले 14 वर्षीय बच्चे का आईक्यू ज्ञात करें। 90 आईक्यू वाले 12 वर्षीय बच्चे की मानसिक उम्र का पता लगाएँ। गतिविधि 1.3 सभी व्यक्तियों की बौद्धिक क्षमता समान नहीं होती है। कुछ असाधारण रूप से उज्जवल है और कुछ औसत से कम है। बुद्धि परीक्षण का एक व्यवहारिक उपयोग बौद्धिक कामकाज के चरम पर व्यक्तियों की पहचान करना है। यदि आप तालिका 1.1 का संदर्भ लें तो आप देखेंगे कि लगभग 2 प्रतिशत जनसंख्या का आईक्यू 130 से ऊपर है और समान प्रतिशत का आईक्यू 70 से नीचे है। पहले समूह के व्यक्तियों को बौद्धिक रूप से प्रतिभाशाली कहा जाता है। दूसरे समूह के लोगों को बौद्धिक रूप से विकलांग कहा जाता है। ये दो समूह अपनी संज्ञानात्मक, भावनात्मक और प्रेरक विशेषताओं के संबंध में सामान्य जनसंख्या से काफी भिन्न है। बुद्धि की विविधताएँ बौद्धिक कमी एक और प्रतिभाशाली और रचनात्मक व्यक्ति हैं जिनके बारे में हमने पहले संक्षेप में चर्चा की थी। दूसरी ओर ऐसे बच्चे भी हैं जिन्हें अत्यंत सरल कौशलों को सीखने में भी अत्यधिक कठिनाई का सामना करना पड़ता है।
वे बच्चे जो बौद्धिक कमी दिखाते हैं उन्हें बौद्धिक रूप से विकलांग कहा जाता है। एक समूह के रूप में बौद्धिक रूप से अक्षम लोगों में व्यापक भिन्नता है। American Association on Mental Deficiency AAMD बौद्धिक विकलांगता को अनुकूली व्यवहार में कमी के साथ समवर्ती रूप से उप औसत सामान्य बौद्धिक कार्यप्रणाली और विकासात्मक अवधि के दौरान प्रकट के रूप में देखता है। ये परिभाषा तीन बुनियादी विशेषताओं की ओर इशारा करती है। सबसे पहले, बौद्धिक रूप से विकलांग के रूप में निर्णय लेने के लिए एक व्यक्ति को महत्वपूर्ण रूप से उप औसत बौद्धिक कार्यप्रणाली दिखानी चाहिए। 70 से कम आईक्यू वाले व्यक्तियों को औसत से कम बुद्धि वाला माना जाता है। दूसरा अनुकूली व्यवहार में कमी से संबंधित है। अनुकूली व्यवहार एक व्यक्ति की स्वतंत्र होने और अपने पर्यावरण के साथ प्रभावी ढंग से निपटने की क्षमता को संदर्भित करता है। तीसरी विशेषता यह है कि कमी को विकासात्मक अवधि के दौरान देखा जाना चाहिए, जो कि 0 से 18 वर्ष की आयु के बीच है। जिन व्यक्तियों को बौद्धिक अक्षमता के रूप में वर्गीकृत किया गया है, वे अपनी क्षमताओं में महत्वपूर्ण भिन्नता दिखाते हैं, उन लोगों से जिन्हें काम करना सिखाया जा सकता है और विशेष ध्यान से काम करना सिखाया जा सकता है, जिन्हें प्रशिक्षित नहीं किया जा सकता है और जिन्हें जीवन भर संस्थागत देखभाल की आवश्यकता होती है। आपने पहले सीखा है कि जनसंख्या में माध्य आईक्यू स्कोर 100 है। इन आंकड़ों का उपयोग बौद्धिक रूप से अक्षम लोगों की श्रेणियों को समझने के लिए किया जाता है। बौद्धिक विकलांगता के विभिन्न स्तर हैं। हल्के आईक्यू 55 से लगभग 70, मध्यम आईक्यू 35 टू 40 से लगभग 50 टू 55, गंभीर आईक्यू 20 टू 25 से लगभग 35 टू 40 और गहन 20 से नीचे के आईक्यू 25। हालांकि हल्की विकलांगता वाले लोगों का विकास आमतौर पर उनके साथियों की तुलना में धीमा होता है, वे काफी स्वतंत्र रूप से काम कर सकते हैं, नौकरी और परिवार संभाल सकते हैं। जैसे जैसे विकलांगता का स्तर बढ़ता है, कठिनाइयां प्रबल रूप से चिन्हित होती जाती हैं। मध्यम विकलांगता वाले लोग भाषा और मोटर कौशल में अपने साथियों से पीछे रह जाते हैं। उन्हें स्व देखभाल कौशल और सरल सामाजिक और संचार कौशल में प्रशिक्षित किया जा सकता है। उन्हें रोजमर्रा के कार्यों में मध्यम स्तर की देखरेख की आवश्यकता होती है। गहन और गंभीर विकलांगता वाले व्यक्ति जीवन का प्रबंधन करने में अक्षम होते हैं और उन्हें अपने पूरे जीवन के लिए निरंतर देखभाल की आवश्यकता होती है। आप अध्याय फोर में बौद्धिक रूप से अक्षम लोगों की विशेषताओं के बारे में और अधिक पढ़ेंगे। बौद्धिक रूप से प्रतिभाशाली व्यक्ति अपनी उत्कृष्ट क्षमताओं के कारण उच्च प्रदर्शन दिखाते हैं। प्रतिभाशाली व्यक्तियों का अध्ययन 1925 में शुरू हुआ, जब लुइस टर्मन ने 130 और उससे अधिक के आईक्यू वाले लगभग 1500 बच्चों के जीवन का अनुसरण किया, ये जांचने के लिए कि कैसे बुद्धि व्यावसायिक सफलता और जीवन समायोजन से संबंधित थी। यद्यपि शब्द प्रतिभा और प्रतिभाशालिता का प्रयोग अक्सर एक दूसरे के स्थान पर किया जाता है, लेकिन उनका अर्थ अलग अलग होता है। प्रतिभा असाधारण सामान्य क्षमता है जो विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में बेहतर प्रदर्शन में दिखाई जाती है। प्रतिभा एक संकीर्ण शब्द है और एक विशिष्ट क्षेत्र जैसे आध्यात्मिक, सामाजिक, सौंदर्य आदि में उल्लेखनीय क्षमता को दर्शाता है। अत्यधिक प्रतिभाशाली लोगों को कभी कभी कौतुक कहा जाता है। मनोवैज्ञानिकों द्वारा ये सुझाव दिया गया है कि शिक्षकों के दृष्टिकोण से प्रतिभा उच्च क्षमता, उच्च रचनात्मकता और उच्च प्रतिबद्धता के संयोजन पर निर्भर करती है। प्रतिभाशाली बच्चे बौद्धिक श्रेष्ठता के शुरुआती लक्षण दिखाते हैं। शैशवावस्था और प्रारंभिक बचपन के दौरान भी वे अधिक ध्यान देने की अवधि, अच्छी पहचान स्मृति, नवीनता के लिए वरीयता, पर्यावरण परिवर्तनों के प्रति संवेदनशीलता और भाषा कौशल की शुरुआती उपस्थिति दिखाते हैं। प्रतिभा की तुलना शानदार शैक्षणिक प्रदर्शन से करना सही नहीं है। बेहतर साइकोमोटर क्षमता दिखाने वाले एथलीटों को भी उपहार दिया जाता है। प्रत्येक प्रतिभाशाली छात्र के पास अलग अलग ताकत, व्यक्तित्व और विशेषताएं होती हैं। प्रतिभाशाली बच्चों की कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं: उन्नत तार्किक सोच, प्रश्न पूछना और समस्या समाधान व्यवहार, जानकारी संसाधित करने में उच्च गति, सुपीरियर सामान्यीकरण और भेदभाव क्षमता, मूल और रचनात्मक सोच का उन्नत स्तर, आंतरिक प्रेरणा और आत्मसम्मान का उच्च स्तर।
स्वतंत्र और गैर अनुरूपतावादी सोच। लंबी अवधि के लिए एकांत शैक्षणिक गतिविधियों को वरीयता। प्रतिभा की पहचान करने के लिए बुद्धि परीक्षणों पर प्रदर्शन ही एकमात्र उपाय नहीं है। सूचना के कई अन्य स्रोत, जैसे शिक्षकों का निर्णय, स्कूल उपलब्धि रिकॉर्ड माता पिता के साक्षात्कार, सहकर्मी और आत्म मूल्यांकन आदि का उपयोग बौद्धिक मूल्यांकन के संयोजन में किया जा सकता है। अपनी पूरी क्षमता तक पहुँचने के लिए प्रतिभाशाली बच्चों को नियमित कक्षाओं में सामान्य बच्चों को प्रदान किए जाने वाले कार्यक्रमों से परे विशेष ध्यान और विभिन्न शैक्षिक कार्यक्रमों की आवश्यकता होती है। इनमें जीवन संवर्धन कार्यक्रम शामिल हो सकते हैं जो उत्पादक सोच, योजना, निर्णय लेने और संचार में बच्चों के कौशल को तेज कर सकते हैं। बुद्धि परीक्षण के प्रकार बुद्धि परीक्षण कई प्रकार के होते हैं। उनकी प्रशासन प्रक्रिया के आधार पर उन्हें व्यक्तिगत या समूह परीक्षणों के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। उपयोग की गई वस्तुओं की प्रकृति के आधार पर उन्हें या तो मौखिक या प्रदर्शन परीक्षणों के रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक बुद्धि परीक्षण किस हद तक एक संस्कृति को दूसरी संस्कृति पर निर्भर करता है, इसे या तो संस्कृति निष्पक्ष या संस्कृति पक्षपाती के रूप में आंका जा सकता है। आप अपने उपयोग के उद्देश्य के आधार पर एक परीक्षण चुन सकते हैं। व्यक्तिगत या समूह परीक्षण एक व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण वह होता है जिसे एक समय में एक व्यक्ति को प्रशासित किया जा सकता है। एक समूह बुद्धि परीक्षण एक साथ कई व्यक्तियों को दिया जा सकता है। व्यक्तिगत परीक्षणों के लिए परीक्षण प्रशासक को विषय के साथ तालमेल स्थापित करने और परीक्षण सत्र के दौरान उसकी भावनाओं, मनोदशाओं और अभिव्यक्तियों के प्रति संवेदनशील होने की आवश्यकता होती है। समूह परीक्षण, हालाँकि, विषयों की भावनाओं से परिचित होने का अवसर नहीं देते हैं। व्यक्तिगत परीक्षण लोगों को मौखिक रूप से या लिखित रूप में उत्तर देने या परीक्षक के निर्देशों के अनुसार वस्तुओं में हेरफेर करने की अनुमति देते हैं। समूह परीक्षण आमतौर पर बहुविकल्प प्रारूप में लिखित उत्तर मांगते हैं। मौखिक, गैर मौखिक या प्रदर्शन परीक्षण एक बुद्धि परीक्षण पूरी तरह से मौखिक, पूरी तरह से गैर मौखिक या पूरी तरह से प्रदर्शन आधारित हो सकता है या इसमें प्रत्येक श्रेणी के मदों का मिश्रण शामिल हो सकता है। मौखिक परीक्षणों में विषयों को मौखिक रूप से या लिखित रूप में मौखिक प्रतिक्रिया देने की आवश्यकता होती है। इसलिए मौखिक परीक्षण केवल साक्षर लोगों को ही दिए जा सकते हैं। गैर मौखिक परीक्षण परीक्षण मदों के रूप में चित्रों या चित्रों का उपयोग करते हैं। Raven progressive matrices RPM test गैर मौखिक परीक्षण का एक उदाहरण है। इस परीक्षण में विषय एक अधूरे पैटर्न की जाँच करता है और विकल्पों में से एक आंकड़ा चुनता है जो पैटर्न को पूरा करेगा। प्रदर्शन परीक्षणों में विषयों को कार्य करने के लिए वस्तुओं और अन्य सामग्रियों में हेरफेर करने की आवश्यकता होती है। प्रश्नों के उत्तर देने के लिए लिखित भाषा आवश्यक नहीं है। उदाहरण के लिए, कोर्स के ब्लॉक डिज़ाइन टेस्ट में कई लकड़ी के ब्लॉक होते हैं। किसी दिए गए डिज़ाइन का निर्माण करने के लिए विषय को समय अवधि के भीतर ब्लॉकों की व्यवस्था करने के लिए कहा जाता है। प्रदर्शन परीक्षणों का एक प्रमुख लाभ यह है कि उन्हें विभिन्न संस्कृतियों के व्यक्तियों को आसानी से प्रशासित किया जा सकता है। संस्कृति निष्पक्ष या संस्कृति पक्षपाती परीक्षण बुद्धि परीक्षण संस्कृति निष्पक्ष या संस्कृति पक्षपाती हो सकते हैं। कई बुद्धि परीक्षण उस संस्कृति के प्रति पूर्वाग्रह दिखाते हैं जिसमें वे विकसित होते हैं। अमेरिका और यूरोप में विकसित टेस्ट एक शहरी और मध्यम वर्ग के सांस्कृतिक लोकाचार का प्रतिनिधित्व करते हैं। इसलिए शिक्षित मध्यम वर्ग के श्वेत विषय आमतौर पर उन परीक्षणों पर अच्छा प्रदर्शन करते हैं। आइटम एशिया और अफ्रीका के सांस्कृतिक दृष्टिकोण का सम्मान नहीं करते हैं। इन परीक्षणों के मानदंड भी पश्चिमी सांस्कृतिक समूहों से लिए गए हैं। कक्षा 11 में चर्चित मानदंडों की अवधारणा से आप पहले से ही परिचित होंगे। ऐसा परीक्षण डिजाइन करना लगभग असंभव है जिसे सभी संस्कृतियों में समान रूप से सार्थक रूप से लागू किया जा सके। मनोवैज्ञानिकों ने ऐसे परीक्षण विकसित करने का प्रयास किया है जो संस्कृति निष्पक्ष या सांस्कृतिक रूप से उपयुक्त हो, अर्थात ऐसा जो विभिन्न संस्कृतियों से संबंधित व्यक्तियों के साथ भेदभाव नहीं करता हो। इस तरह के परीक्षणों में मदों का निर्माण इस तरह से किया जाता है कि वे बुद्धि परीक्षण के कुछ दुरुपयोग अब तक आपने सीखा होगा कि बुद्धि परीक्षण चयन, परामर्श, मार्गदर्शन, आत्मविश्लेषण और निदान जैसे कई उपयोगी उद्देश्यों को पूरा करते हैं।
जब तक एक प्रशिक्षित अन्वेषक द्वारा उपयोग नहीं किया जाता है, उनका जानबूझकर या अनजाने में दुरुपयोग किया जा सकता है। भोले भाले परीक्षकों द्वारा बुद्धि परीक्षण के कुछ दुष्परिणाम हैं। परीक्षा में खराब प्रदर्शन बच्चों को कलंकित कर सकता है और इस तरह उनके प्रदर्शन और आत्मसम्मान पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकता है। परीक्षण समाज में माता पिता शिक्षकों और बड़ों से भेदभावपूर्ण प्रथाओं को आमंत्रित कर सकते हैं। मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग की आबादी के पक्ष में परीक्षण का संचालन समाज के वंचित वर्गों से आने वाले बच्चों के आईक्यू को कम कर सकता है। बुद्धि परीक्षण रचनात्मक क्षमता और बुद्धि के व्यवहारिक पक्ष पर कब्जा नहीं करते हैं और वे जीवन में सफलता से बहुत संबंधित नहीं है। बुद्धिमत्ता जीवन के विभिन्न क्षेत्रों में उपलब्धि के लिए एक संभावित कारक हो सकती है। ये सुझाव दिया जाता है कि व्यक्ति को बुद्धि परीक्षणों से जुड़े गलत अभ्यासों से बचना चाहिए और किसी व्यक्ति की ताकत और कमजोरियों का विश्लेषण करने के लिए प्रशिक्षित मनोवैज्ञानिकों की मदद लेनी चाहिए। सभी संस्कृतियों के लिए सामान्य अनुभवों का आकलन करें या ऐसे प्रश्न पूछें जिनमें भाषा के उपयोग की आवश्यकता नहीं है। गैर मौखिक और प्रदर्शन परीक्षण आमतौर पर मौखिक परीक्षणों से जुड़े सांस्कृतिक पूर्वाग्रह को कम करने में मदद करते हैं। भारत में बुद्धि परीक्षण एस एम मोहसिन ने 1930 के दशक में हिंदी में एक बुद्धि परीक्षण के निर्माण में अग्रणी प्रयास किया। सी एच राइस ने उर्दू और पंजाबी में बिनेट के परीक्षण को मानकीकृत करने का प्रयास किया। लगभग उसी समय महालनोबिस ने बंगाली में बिनेट के परीक्षण को मानकीकृत करने का प्रयास किया। भारतीय शोधकर्ताओं द्वारा आरपीएम, डब्ल्यूएआईएस, अलेक्जेंडर के पासलॉन, क्यूब कंस्ट्रक्शन और कोर्स ब्लॉक डिजाइन सहित कुछ पश्चिमी परीक्षणों के लिए भारतीय मानदंड विकसित करने के प्रयास भी किए गए। लॉन्ड और मेहता ने भारत में बुद्धि के 103 परीक्षणों को सूचीबद्ध करते हुए एक मानसिक मापन पुस्तिका तैयार की जो विभिन्न भाषाओं में उपलब्ध थी। तब से पश्चिमी संस्कृतियों से कई परीक्षण या तो विकसित किए गए हैं या अनुकूलित किए गए हैं। National Council of Educational Research and Training NCERT में National Library of Educational and Psychological Test NLEPT ने भारतीय परीक्षणों का दस्तावेजीकरण किया है। भारतीय परीक्षणों की आलोचनात्मक समीक्षा पुस्तिकाओं के रूप में प्रकाशित की जाती है। एनएलईपीटी ने बुद्धि, योग्यता, व्यक्तित्व, दृष्टिकोण और रुचि के क्षेत्र में पुस्तिकाएं प्रकाशित की हैं। तालिका 1.2 में भारत में विकसित कुछ परीक्षणों की सूची दी गई है। इनमें भाटिया की बैटरी ऑफ परफॉर्मेंस टेस्ट काफी लोकप्रिय है। संस्कृति और बुद्धि बुद्धि की एक प्रमुख विशेषता यह है कि यह व्यक्तियों को उनके पर्यावरण के अनुकूल होने में मदद करती है। सांस्कृतिक वातावरण बुद्धि के विकास के लिए एक संदर्भ प्रदान करता है। एक रूसी मनोवैज्ञानिक वाइगोत्स्की ने तर्क दिया है कि संस्कृति एक सामाजिक संदर्भ प्रदान करती है जिसमें लोग रहते हैं, बढ़ते हैं और अपने आसपास की दुनिया को समझते हैं। उदाहरण के लिए, कम तकनीकी रूप से विकसित समाजों में लोगों से संबंधित सामाजिक और भावनात्मक कौशल को महत्व दिया जाता है, जबकि तकनीकी रूप से उन्नत समाजों में तर्क और निर्णय की क्षमताओं पर आधारित व्यक्तिगत उपलब्धि को बुद्धि का प्रतिनिधित्व करने के लिए माना जाता है। अपने पिछले पठन से आप जानते हैं कि संस्कृति कला और साहित्य में रीति रिवाजों, विश्वासों, दृष्टिकोणों और उपलब्धियों की एक सामूहिक प्रणाली है। इन सांस्कृतिक मापदंडों द्वारा एक व्यक्ति की बुद्धि को ट्यून किए जाने की संभावना है। कई सिद्धांतकारों ने बुद्धि को उनकी सांस्कृतिक पृष्ठभूमि की परवाह किए बिना व्यक्ति के विशिष्ट गुणों के रूप में माना है। संस्कृति की अनूठी विशेषताओं को अब बुद्धि के सिद्धांतों में कुछ प्रतिनिधित्व मिलता है। स्टर्नबर्ग की प्रासंगिक या व्यवहारिक बुद्धि की धारणा का अर्थ है कि बुद्धि संस्कृति का एक उत्पाद है। वाइगोत्स्की का यह भी मानना था कि व्यक्तियों की तरह संस्कृतियों का भी अपना जीवन होता है। वे बढ़ते हैं और बदलते हैं और इस प्रक्रिया में निर्दिष्ट करते हैं कि सफल बौद्धिक विकास का अंतिम उत्पाद क्या होगा। उनके अनुसार, जबकि प्राथमिक मानसिक कार्य जैसे रोना, मां की आवाज में भाग लेना, गंध के प्रति संवेदनशीलता, चलना और दौड़ना सार्वभौमिक है, जिस तरह से उच्च मानसिक कार्य जैसे समस्या को हल करना और सोचना काफी हद तक संस्कृति निर्मित है। तकनीकी रूप से उन्नत समाज बच्चों के पालन पोषण की प्रथाओं को अपनाते हैं जो बच्चों में सामान्यीकरण और अमूर्तता, गति, न्यूनतम चाल और मानसिक हेरफेर के कौशल को बढ़ावा देते हैं।
ये समाज एक प्रकार के व्यवहार को बढ़ावा देते हैं, जिसे तकनीकी बुद्धिमत्ता कहा जा सकता है। इन समाजों में व्यक्ति ध्यान, अवलोकन, विश्लेषण, प्रदर्शन, गति और उपलब्धि उन्मुखीकरण के कौशल में पारंगत होते हैं। पश्चिमी संस्कृतियों में विकसित बुद्धि परीक्षण एक व्यक्ति में इन कौशलों के लिए ठीक ठीक दिखते हैं। कई एशियाई और अफ्रीकी समाजों में तकनीकी बुद्धिमत्ता को इतना महत्व नहीं दिया जाता है। गैर पश्चिमी संस्कृतियों में बुद्धिमान कार्यों के रूप में माने जाने वाले गुण और कौशल तेजी से भिन्न हैं, हालाँकि पश्चिमी संस्कृतियों के प्रभाव में सीमाएँ धीरे धीरे गायब हो रही हैं। संज्ञानात्मक क्षमता के अलावा जो व्यक्ति के लिए बहुत विशिष्ट है, गैर पश्चिमी संस्कृतियाँ समाज में दूसरों से संबंधित कौशल की तलाश करती हैं। कुछ गैर पश्चिमी समाज व्यक्तिगत उपलब्धि और व्यक्तिवादी अभिविन्यास के विपरीत आत्म प्रतिबिंब और सामूहिक अभिविन्यास को महत्व देते हैं। भारतीय परंपरा में बुद्धिमत्ता तकनीकी बुद्धिमत्ता के विपरीत भारतीय परंपरा में बुद्धिमत्ता को अभिन्न बुद्धिमत्ता कहा जा सकता है, जो सामाजिक और विश्व पर्यावरण के साथ जुड़ाव पर ज़ोर देती है। भारतीय विचारक बुद्धिमत्ता को एक समग्र दृष्टिकोण से देखते हैं, जहाँ संज्ञानात्मक और गैर संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं के साथ साथ उनके एकीकरण पर समान ध्यान दिया जाता है। संस्कृत शब्द बुद्धि, जो अक्सर बुद्धि का प्रतिनिधित्व करने के लिए प्रयोग किया जाता है, बुद्धि की पश्चिमी अवधारणा की तुलना में दायरे में कहीं अधिक व्यापक है। जेपी दास के अनुसार बुद्धि में ज्ञान, विवेक और समझ जैसी संज्ञानात्मक क्षमता के साथ साथ मानसिक प्रयास, निर्धारित क्रिया, भावनाओं और विचारों जैसे कौशल शामिल हैं। अन्य बातों के अलावा बुद्धि, विवेक, इच्छा और इच्छा के आधार पर स्वयं का ज्ञान है। इस प्रकार बुद्धि की धारणा में एक मज़बूत संज्ञानात्मक घटक के अलावा भावात्मक और प्रेरक घटक होते हैं। पश्चिमी विचारों के विपरीत, जो मुख्य रूप से संज्ञानात्मक मापदंडों पर ध्यान केंद्रित करते हैं, भारतीय परंपरा में निम्नलिखित दक्षताओं को बुद्धि के पहलुओं के रूप में पहचाना जाता है। संज्ञानात्मक क्षमता, संदर्भ के प्रति संवेदनशीलता, समझ, भेदभाव, समस्या समाधान और प्रभावी संचार। सामाजिक क्षमता, सामाजिक व्यवस्था के लिए सम्मान, बड़ों, युवाओं और जरूरतमंदों के प्रति प्रतिबद्धता, दूसरों के बारे में चिंता, दूसरों के दृष्टिकोण को पहचानना। भावनात्मक क्षमता, आत्मनियमन और भावनाओं की आत्मनिगरानी, ईमानदारी, विनम्रता, अच्छा आचरण और आत्म मूल्यांकन। उद्यमशीलता क्षमता, प्रतिबद्धता, दृढ़ता, धैर्य, कड़ी मेहनत, सतर्कता और लक्ष्य निर्देशित व्यवहार। भावनात्मक बुद्धि भावनात्मक बुद्धि की धारणा बौद्धिक क्षेत्र क्षेत्र से परे बुद्धि की अवधारणा को व्यापक बनाती है और मानती है कि बुद्धि में भावनाएँ शामिल हैं। आप देख सकते हैं कि यह भारतीय परंपरा में बुद्धि की अवधारणा पर आधारित है। भावनात्मक बुद्धिमत्ता कौशल का एक समूह है जो सटीक मूल्यांकन, अभिव्यक्ति और भावनाओं के नियमन को रेखांकित करता है। ये बुद्धि का भाव पक्ष है। जीवन में सफल होने के लिए एक अच्छा आईक्यू और स्कॉलास्टिक रिकॉर्ड ही काफ़ी नहीं है। आपको कई ऐसे लोग मिल सकते हैं जो अकादमिक रूप से प्रतिभाशाली हैं, लेकिन अपने जीवन में असफल हैं। वे परिवार, कार्यस्थल और पारस्परिक संबंधों में समस्याओं का अनुभव करते हैं। उनके पास क्या कमी है? कुछ मनोवैज्ञानिकों का मानना है कि उनकी कठिनाई का स्रोत भावनात्मक बुद्धिमत्ता की कमी हो सकती है। इस अवधारणा को सबसे पहले सालोवी और मेयर द्वारा पेश किया गया था, जिन्होंने भावनात्मक बुद्धिमत्ता को अपनी और दूसरों की भावनाओं की निगरानी करने, उनके बीच भेदभाव करने और किसी की सोच और कार्यों को निर्देशित करने के लिए जानकारी का उपयोग करने की क्षमता के रूप में माना था। इमोशनल कोशेंट EQ का उपयोग भावनात्मक बुद्धिमत्ता को व्यक्त करने के लिए उसी तरह किया जाता है जैसे आईक्यू का उपयोग बुद्धि को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। सरल शब्दों में, भावनात्मक बुद्धिमत्ता का तात्पर्य भावनात्मक सूचनाओं को सही और कुशलता से संसाधित करने की क्षमता से है। उच्च भावनात्मक बुद्धि वाले व्यक्तियों की विशेषताओं को जानने के लिए बॉक्स 1.2 पढ़ें। बाहरी दुनिया के तनाव और चुनौतियों से प्रभावित छात्रों से निपटने के लिए भावनात्मक बुद्धिमत्ता पर शिक्षकों का ध्यान बढ़ रहा है। छात्रों की भावनात्मक बुद्धि में सुधार लाने के उद्देश्य से कार्यक्रमों का उनकी शैक्षणिक उपलब्धि पर लाभकारी प्रभाव पड़ता है। वे सहकारी व्यवहार को प्रोत्साहित करते हैं और अपनी असामाजिक गतिविधियों को कम करते हैं। कक्षा के बाहर जीवन की चुनौतियों का सामना करने के लिए छात्रों को तैयार करने में ये कार्यक्रम बहुत उपयोगी है। विशेष क्षमताएँ, अभिक्षमता, प्रकृति और मापन। अब तक आप बुद्धि के बारे में काफ़ी कुछ सीख चुके हैं।
आपको याद होगा कि बुद्धि परीक्षण एक सामान्य मानसिक क्षमता का आकलन करते हैं। एप्टीट्यूड गतिविधि के एक विशेष क्षेत्र में विशेष क्षमताओं को संदर्भित करता है। ये विशेषताओं का एक संयोजन है जो प्रशिक्षण के बाद किसी व्यक्ति की कुछ विशिष्ट ज्ञान या कौशल प्राप्त करने की क्षमता को इंगित करता है। हम चयनित परीक्षणों की सहायता से योग्यता का आकलन करते हैं। योग्यता का ज्ञान हमें किसी व्यक्ति के भविष्य के प्रदर्शन की भविष्यवाणी करने में मदद कर सकता है। बुद्धि का आकलन करते समय मनोवैज्ञानिकों ने अक्सर पाया कि समान बुद्धि वाले लोग कुछ ज्ञान या कौशल प्राप्त करने में व्यापक रूप से भिन्न होते हैं। आप अपनी कक्षा में देख सकते हैं कि कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जिनमें कुछ बुद्धिमान विद्यार्थी अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाते हैं। जब आपको गणित में कोई समस्या हो तो आप अमन की मदद ले सकते हैं और साहित्य में इसी तरह की कठिनाइयों के लिए आप अविनाश से सलाह ले सकते हैं। आप शबनम से अपने वार्षिक समारोह में गाने के लिए अनुरोध कर सकते हैं और अपनी बाइक के साथ समस्या का सामना करने पर जॉन की ओर रुख कर सकते हैं। इन विशिष्ट कौशलों और योग्यताओं को अभिक्षमता कहा जाता है। उचित प्रशिक्षण से इन क्षमताओं में काफी वृद्धि की जा सकती है। किसी विशेष क्षेत्र में सफल होने के लिए व्यक्ति में योग्यता और रुचि दोनों होनी चाहिए। रुचि किसी विशेष गतिविधि के लिए प्राथमिकता है, योग्यता उस गतिविधि को करने की क्षमता है। किसी व्यक्ति की किसी विशेष कार्य या गतिविधि में रुचि हो सकती है, लेकिन उसके लिए योग्यता नहीं हो सकती है। इसी तरह एक व्यक्ति में कार्य करने की क्षमता हो सकती है, लेकिन ऐसा करने में रुचि नहीं हो सकती है। दोनों ही मामलों में परिणाम संतोषजनक नहीं होगा। इंजीनियरिंग में उच्च यांत्रिक योग्यता और मजबूत रुचि वाले छात्र के सफल मैकेनिकल इंजीनियर बनने की संभावना अधिक होती है। एप्टीट्यूड टेस्ट दो रूपों में उपलब्ध हैं, स्वतंत्र विशेष एप्टीट्यूड टेस्ट और मल्टीपल सामान्यीकृत aptitude test. Clerical aptitude, mechanical aptitude, numerical aptitude और टाइपिंग एप्टीट्यूड स्वतंत्र एप्टीट्यूड टेस्ट है। Multiple aptitude test test battery के रूप में मौजूद हैं, जो कई अलग अलग लेकिन समरूप क्षेत्रों में एप्टीट्यूड को मापते हैं। Differential aptitude test DAT, general aptitude test battery GATB और armed services vocational aptitude battery ASVAB जाने माने एप्टीट्यूड टेस्ट बैटरी है। इनमें से डैट का सबसे अधिक उपयोग शैक्षिक सेटिंग्स में किया जाता है। इसमें एक स्वतंत्र परीक्षण शामिल है, आई मौखिक तर्क, ई संख्यात्मक तर्क, ई सार तर्क, आई वी लिपिकीय गति और सटीकता, वी यांत्रिक तर्क, वी अंतरिक्ष संबंध, वी वर्तनी और वी भाषा का प्रयोग। जे एम ओझा ने डीएटी का भारतीय रूपांतरण विकसित किया है। वैज्ञानिक, विद्वतापूर्ण, साहित्यिक, लिपिकीय और शिक्षण अभिक्षमता को मापने के लिए भारत में कई अन्य योग्यता परीक्षण विकसित किए गए हैं। सृजनात्मकता पिछले अनुभागों में आपने पढ़ा है कि बुद्धि, अभिक्षमता, व्यक्तित्व आदि जैसे मनोवैज्ञानिक गुणों में विभिन्नताएं होती हैं। यहाँ आप सीखेंगे कि व्यक्तियों में रचनात्मकता की क्षमता और रचनात्मकता व्यक्त करने के तरीके में अंतर है। कुछ अत्यधिक रचनात्मक हैं और अन्य इतने रचनात्मक नहीं हैं। कुछ लेखन में रचनात्मकता व्यक्त कर सकते हैं, अन्य नृत्य, संगीत, कविता, विज्ञान आदि में। किसी समस्या के उपन्यास समाधान, एक आविष्कार, एक कविता की रचना, पेंटिंग, नई रासायनिक प्रक्रिया, कानून में एक नवीनता, एक बीमारी को रोकने में एक सफलता आदि में रचनात्मकता की अभिव्यक्ति देखी जा सकती है। भिन्नताओं के बावजूद इनमें से एक सामान्य तत्व कुछ नया और अद्वितीय का उत्पादन है। हम आमतौर पर रचनात्मकता के बारे में टैगोर, आइंस्टीन, सी वी जैसे रचनात्मक व्यक्तियों के संदर्भ में सोचते हैं। रमन, रामानुजन आदि जिन्होंने विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट योगदान दिया है। हाल के वर्षों में रचनात्मकता के बारे में हमारी समझ व्यापक हुई है। रचनात्मकता केवल कुछ चुनिंदा लोगों तक ही सीमित नहीं है, कलाकार, वैज्ञानिक, कवि या आविष्कारक। एक साधारण व्यक्ति जो मिट्टी के बर्तन, बधाईगिरी, खाना पकाने आदि जैसे सरल व्यवसायों में लगा हुआ है, वह भी रचनात्मक हो सकता है। हालांकि ये कहा गया है कि वे एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक या लेखक के समान रचनात्मकता के स्तर पर काम नहीं कर रहे हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि व्यक्ति स्तर और उन क्षेत्रों के संदर्भ में भिन्न होते हैं जिनमें वे रचनात्मकता प्रदर्शित करते हैं और हो सकता है कि सभी एक ही स्तर पर काम नहीं कर रहे हों।
आइंस्टीन का सापेक्षता का सिद्धांत रचनात्मकता के उच्चतम स्तर का एक उदाहरण है, जिसका अर्थ है बाहर लाना पूरी तरह से नए विचार, तथ्य, सिद्धांत या एक उत्पाद। रचनात्मकता का एक और स्तर उन चीजों पर काम कर रहा है जो पहले से ही संशोधनों के माध्यम से पहले से स्थापित हो चुके हैं, चीजों को नए दृष्टिकोण या नए उपयोग में लाकर। शोध साहित्य से पता चलता है कि बच्चे बचपन के शुरुआती वर्षों में अपनी कल्पना को विकसित करना शुरू कर देते हैं, लेकिन वे ज्यादातर शारीरिक गतिविधियों और गैर मौखिक तरीकों से रचनात्मकता व्यक्त करते हैं। जब भाषा और बौद्धिक कार्य पूर्ण रूप से विकसित हो जाते हैं और ज्ञान का भंडार पर्याप्त रूप से उपलब्ध हो जाता है, तो सृजनात्मकता मौखिक माध्यमों से भी अभिव्यक्त होती है। जो लोग अपनी रचनात्मकता में उत्कृष्ट हैं, वे इस बात का संकेत दे सकते हैं कि उनकी रचनात्मकता किस दिशा में उनकी स्वयं की चुनी हुई गतिविधियों के माध्यम से है। हालांकि कुछ मामलों में रचनात्मकता के लिए अपनी छिपी क्षमता को प्रकट करने से पहले अवसर प्रदान करने की आवश्यकता होती है। हम रचनात्मकता की क्षमता में विविधताओं की व्याख्या कैसे करते हैं? जैसा कि अन्य मानसिक और शारीरिक विशेषताओं के मामले में होता है, इस तरह की विविधताओं को आनुवंशिकता और पर्यावरण की जटिल बातचीत के लिए जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। इसमें कोई असहमति नहीं है कि रचनात्मकता आनुवंशिकता और पर्यावरण दोनों से निर्धारित होती है। रचनात्मक क्षमता की सीमाएं आनुवंशिकता द्वारा निर्धारित की जाती हैं, पर्यावरणीय कारक रचनात्मकता के विकास को प्रोत्साहित करते हैं। रचनात्मक क्षमता का कितना उपयोग किया जा सकता है, कब और किस विशिष्ट रूप और दिशा में काफी हद तक पर्यावरणीय कारकों जैसे प्रेरणा, प्रतिबद्धता, परिवार के समर्थन, सहकर्मी प्रभाव, प्रशिक्षण के अवसर आदि द्वारा निर्धारित किया जाता है। हालांकि प्रशिक्षण की कोई मात्रा औसत को नहीं बदल सकती, लेकिन यह भी सच है कि प्रत्येक व्यक्ति अपनी रचनात्मक क्षमता के स्तर को वर्तमान स्तर से ऊपर उठा सकता है। इस संदर्भ में आप कक्षा 11 में रचनात्मकता को बढ़ाने की रणनीतियों के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। रचनात्मकता और बुद्धिमत्ता। रचनात्मकता में विविधताओं को समझने में एक महत्वपूर्ण बहस रचनात्मकता और बुद्धि के बीच संबंध रही है। आइए एक कक्षा में दो छात्रों का उदाहरण लें। सुनीता को उनके शिक्षक एक उत्कृष्ट छात्र के रूप में मानते हैं। वह समय पर अपना काम करती है, अपनी कक्षा में उच्चतम अंक प्राप्त करती है, निर्देशों को ध्यान से सुनती है, जल्दी से समझती है, सही ढंग से पुनरुत्पादन करती है, लेकिन वह शायद ही कभी अपने विचारों के साथ सामने आती है। प्रीता एक और छात्रा है जो अपनी पढ़ाई में औसत है और लगातार उच्च ग्रेड हासिल नहीं कर पाई है। वह अपने दम पर सीखना पसंद करती है। वह घर पर अपनी मां की मदद करने के नए तरीकों में सुधार करती है और अपने काम और असाइनमेंट करने के नए तरीकों के साथ आती है। पूर्व को अधिक बुद्धिमान और बाद को अधिक रचनात्मक माना जाता है। इस प्रकार एक व्यक्ति जिसके पास तेजी से सीखने और सही ढंग से पुनरुत्पादन करने की क्षमता है, उसे रचनात्मक से अधिक बुद्धिमान माना जा सकता है जब तक कि वह सीखने और करने के नए तरीके नहीं खोजता। 1920 के दशक में टर्मन ने पाया कि उच्च आईक्यू वाले व्यक्ति आवश्यक रूप से रचनात्मक नहीं थे। उसी समय रचनात्मक विचार उन व्यक्तियों से आ सकते थे जिनका आईक्यू बहुत अधिक नहीं था। अन्य शोधों से पता चला है कि उपहार के रूप में पहचाने जाने वालों में से एक भी अपने वयस्क जीवन के दौरान किसी क्षेत्र में रचनात्मकता के लिए प्रसिद्ध नहीं हुआ था। शोधकर्ताओं ने यह भी पाया है कि उच्च और निम्न स्तर की रचनात्मकता अत्यधिक बुद्धिमान बच्चों और औसत बुद्धि वाले बच्चों में भी पाई जा सकती है। इस प्रकार एक ही व्यक्ति रचनात्मक और बुद्धिमान दोनों हो सकता है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है कि पारंपरिक अर्थों में बुद्धिमान रचनात्मक हो। बुद्धिमत्ता इसलिए अपने आप में रचनात्मकता को सुनिश्चित नहीं करती है। शोधकर्ताओं ने पाया है कि रचनात्मकता और बुद्धिमत्ता के बीच का संबंध सकारात्मक है। सभी रचनात्मक कार्यों के लिए ज्ञान प्राप्त करने की न्यूनतम क्षमता और समझने, बनाए रखने और पुनः प्राप्त करने की क्षमता की आवश्यकता होती है। रचनात्मक लेखकों, उदाहरण के लिए, भाषा से निपटने में सुविधा की जरूरत है। कलाकार को उस प्रभाव को समझना चाहिए जो पेंटिंग की एक विशेष तकनीक द्वारा उत्पन्न किया जाएगा, एक वैज्ञानिक को तर्क करने में सक्षम होना चाहिए और इसी तरह।
इसलिए रचनात्मकता के लिए एक निश्चित स्तर की बुद्धि की आवश्यकता होती है, लेकिन इससे परे बुद्धि रचनात्मकता के साथ अच्छी तरह से संबंध नहीं रखती है। यह निष्कर्ष निकाला जा सकता है कि रचनात्मकता कई रूप और मिश्रण ले सकती है। कुछ में अधिक बौद्धिक गुण हो सकते हैं, अन्य में रचनात्मकता से जुड़े गुण अधिक हो सकते हैं। लेकिन एक रचनात्मक व्यक्ति के गुण क्या है? आप उन विशेषताओं पर चर्चा करना पसंद कर सकते हैं जो सभी प्रकार के रचनात्मक व्यक्तियों के लिए सामान्य हैं। बुद्धि के विपरीत रचनात्मकता की क्षमता के संदर्भ में विविधताओं का आकलन करने के लिए रचनात्मकता परीक्षण अस्तित्व में आया। अधिकांश रचनात्मकता परीक्षणों की एक सामान्य विशेषता यह है कि वे खुले सिरे वाले होते हैं। वे व्यक्ति को अपने अनुभवों के संदर्भ में प्रश्नों या समस्याओं के विभिन्न उत्तरों के बारे में सोचने की अनुमति देते हैं, चाहे वे कुछ भी रहे हों। ये व्यक्ति को अलग अलग दिशाओं में जाने में मदद करते हैं। सृजनात्मकता परीक्षणों में प्रश्नों या समस्याओं के कोई निर्दिष्ट उत्तर नहीं होते हैं। इसलिए किसी की कल्पना का उपयोग करने और उसे मूल तरीकों से व्यक्त करने की स्वतंत्रता है। रचनात्मकता परीक्षणों में अलग अलग सोच शामिल होती है और विभिन्न प्रकार के विचारों को उत्पन्न करने की क्षमता के रूप में ऐसी क्षमताओं का आकलन करती है, यानी ऐसे विचार जो लीक से हटकर हैं, प्रतीत होने वाली असंबंधित चीजों के बीच नए संबंधों को देखने की क्षमता, कारणों और परिणामों का अनुमान लगाने की क्षमता, चीजों को रखने की क्षमता एक नए संदर्भ में आदि। ये बुद्धि के परीक्षणों के विपरीत है जिसमें ज्यादातर अभिसारी सोच शामिल है। बुद्धि के परीक्षणों में व्यक्ति को समस्या के सही समाधान के बारे में सोचना होता है और स्मृति, तार्किक तर्क, सटीकता, अवधारणात्मक क्षमता और स्पष्ट सोच जैसी क्षमताओं का आकलन करने पर ध्यान केंद्रित किया जाता है। सहजता, मौलिकता और कल्पना की अभिव्यक्ति की गुंजाइश बहुत कम है। चूंकि सृजनात्मकता की अभिव्यक्तियां विविध हैं, विभिन्न उद्दीपकों जैसे शब्द, अंक, क्रिया और ध्वनि का उपयोग करके परीक्षण विकसित किए गए हैं। ये परीक्षण सामान्य रचनात्मक सोच क्षमताओं को मापते हैं, जैसे किसी दिए गए विषय, स्थिति पर विभिन्न प्रकार के विचारों को सोचने की क्षमता, चीजों, समस्याओं या स्थितियों को देखने के वैकल्पिक तरीके, कारणों और परिणामों का अनुमान लगाने, असामान्य विचारों को सुधारने और उपयोग करने के लिए सोचने के लिए सामान्य वस्तुएं, असामान्य प्रश्न पूछें और इसी तरह। कुछ अन्वेषकों ने साहित्यिक रचनात्मकता, वैज्ञानिक रचनात्मकता, गणितीय रचनात्मकता आदि जैसे विभिन्न क्षेत्रों में रचनात्मकता के परीक्षण भी विकसित किए हैं। कुछ प्रसिद्ध मनोवैज्ञानिक जिन्होंने रचनात्मकता परीक्षण विकसित किए हैं वे हैं गिलफोर्ड, टोरेंस, खटेना, वेलाच और कोगन, परमीश, बकर, मेहदी और पासी। प्रत्येक परीक्षण में एक मानकीकृत प्रक्रिया, मैनुअल का एक पूरा सेट और व्याख्या मार्गदर्शिका होती है। प्रशासन में व्यापक प्रशिक्षण और परीक्षण अंकों की व्याख्या के बाद ही इनका उपयोग किया जा सकता है। व्यक्ति अपनी शारीरिक और मनोवैज्ञानिक विशेषताओं में भिन्न होते हैं। व्यक्तिगत अंतर लोगों की विशेषताओं और व्यवहार पैटर्न में विशिष्टता और विविधताओं को संदर्भित करता है। बुद्धि, योग्यता, रुचियों, व्यक्तित्व और मूल्यों जैसे व्यक्तिगत विशेषताओं की एक विस्तृत विविधता का आकलन किया जा सकता है। मनोवैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक परीक्षण, साक्षात्कार, केस स्टडी, अवलोकन और आत्म रिपोर्ट के माध्यम से इन विशेषताओं का आकलन करते हैं। शब्द बुद्धि किसी व्यक्ति की दुनिया को समझने, तर्कसंगत रूप से सोचने और जीवन की मांगों को पूरा करने के लिए संसाधनों का प्रभावी ढंग से उपयोग करने की क्षमता को संदर्भित करता है। बौद्धिक विकास वंशानुगत कारकों, प्रकृति और पर्यावरणीय परिस्थितियों, पोषण के एक जटिल परस्पर क्रिया का उत्पाद है। बुद्धि के लिए मनोमितीय दृष्टिकोण बुद्धि को क्षमताओं के समूह के रूप में अध्ययन करने पर बल देता है, जिसे मात्रात्मक शब्दों में व्यक्त किया जाता है जैसे कि आईक्यू। सूचना प्रसंस्करण दृष्टिकोणों का प्रतिनिधित्व करने वाले अधिक हालिया सिद्धांत उदा। स्टर्नबर्ग का त्रिचापीय सिद्धांत और दास का पास मॉडल बुद्धिमान व्यवहार के अंतर्निहित प्रक्रियाओं का वर्णन करता है। हॉवर्ड गार्डनर का सुझाव है कि बुद्धि आठ प्रकार की होती है। विशेष रूप से तैयार किए गए परीक्षणों की मदद से बुद्धि का आकलन किया जाता है। बुद्धि परीक्षण मौखिक या प्रदर्शन प्रकार का हो सकता है। व्यक्तिगत रूप से या समूहों में प्रशासित किया जा सकता है और सांस्कृतिक रूप से पक्षपाती या सांस्कृतिक रूप से निष्पक्ष हो सकता है। बुद्धि के दो चरम पर है बौद्धिक रूप से कम व्यक्ति और बौद्धिक रूप से प्रतिभाशाली व्यक्ति।
संस्कृति बौद्धिक विकास के लिए एक संदर्भ प्रदान करती है। पश्चिमी संस्कृति विश्लेषण, प्रदर्शन, गति और उपलब्धि उन्मुखीकरण के कौशल के आधार पर तकनीकी बुद्धिमत्ता को बढ़ावा देती है। इसके विपरीत गैर पश्चिमी संस्कृतियां बुद्धिमान व्यवहार के संकेत के रूप में आत्म प्रतिबिंब, सामाजिक और भावनात्मक क्षमता को महत्व देती हैं। भारतीय संस्कृति अभिन्न बुद्धिमत्ता को बढ़ावा देती है जो लोगों और व्यापक सामाजिक दुनिया के साथ जुड़ाव पर जोर देती है। भावनात्मक बुद्धिमत्ता में अपनी और दूसरे की भावनाओं और भावनाओं को देखने और प्रबंधित करने की क्षमता शामिल है। स्वयं को प्रेरित करने और अपने आवेगों को नियंत्रित करने के लिए और पारस्परिक संबंधों को प्रभावी ढंग से संभालने के लिए। अभिरुचि कुछ विशिष्ट कौशल प्राप्त करने के लिए किसी व्यक्ति की क्षमता को संदर्भित करती है। योग्यता परीक्षण भविष्यवाणी करते हैं कि एक व्यक्ति उचित प्रशिक्षण और पर्यावरण के साथ क्या करने में सक्षम होगा। रचनात्मकता नए, उचित और उपयोगी विचारों, वस्तुओं या समस्या समाधानों को उत्पन्न करने की क्षमता है। रचनात्मक होने के लिए एक निश्चित स्तर की बुद्धि आवश्यक है, लेकिन एक उच्च स्तर की बुद्धि ये सुनिश्चित नहीं करती है कि कोई व्यक्ति निश्चित रूप से रचनात्मक होगा। प्रश्न वन, मनोवैज्ञानिक किस प्रकार बुद्धि को परिभाषित और परिभाषित करते हैं? टू, हमारी बुद्धि किस हद तक आनुवंशिकता, प्रकृति और पर्यावरण पालन का परिणाम है? चर्चा करना। थ्री, गार्डनर द्वारा पहचानी गई बहुबुद्धियों की संक्षेप में व्याख्या कीजिए। फोर, बुद्धि को समझने में त्रिचापीय सिद्धांत किस प्रकार हमारी मदद करता है? फाइव, किसी भी बौद्धिक गतिविधि में तीन न्यूरोलॉजिकल सिस्टम की स्वतंत्र कार्यप्रणाली शामिल होती है। पास मॉडल के संदर्भ में व्याख्या कीजिए। सिक्स, क्या बुद्धि की अवधारणा में सांस्कृतिक अंतर है? सेवन, आईक्यू क्या है? मनोवैज्ञानिक लोगों को उनके आईक्यू स्कोर के आधार पर कैसे वर्गीकृत करते हैं? एट, बुद्धि के मौखिक और निष्पादन परीक्षणों में आप किस प्रकार अंतर कर सकते हैं? नाइन, सभी व्यक्तियों की बौद्धिक क्षमता समान नहीं होती है। व्यक्ति अपनी बौद्धिक क्षमता में कैसे भिन्न होते हैं? व्याख्या करना। टेन, आपको क्या लगता है कि दोनों में से कौन सा आईक्यू या ईक्यू जीवन में सफलता से अधिक संबंधित होगा और क्यों? इलेवन, रुचि और बुद्धिमत्ता से योग्यता किस प्रकार भिन्न है? योग्यता कैसे मापी जाती है? ट्वेल्व, रचनात्मकता का बुद्धि से क्या संबंध है? अपने आस पड़ोस में फाइव व्यक्तियों का निरीक्षण करें और उनका साक्षात्कार लें ताकि ये पता चल सके कि वे कुछ मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के मामले में एक दूसरे से कैसे भिन्न हैं। सभी पांच डोमेन को कवर करें। प्रत्येक व्यक्ति का मनोवैज्ञानिक प्रोफाइल तैयार करें और तुलना करें। टू, फाइव व्यवसायों का चयन करें और इन व्यवसायों में लोगों द्वारा किए जाने वाले कार्यों की प्रकृति के बारे में जानकारी एकत्र करें। सफल प्रदर्शन के लिए आवश्यक मनोवैज्ञानिक विशेषताओं के प्रकार के संदर्भ में इन व्यवसायों का विश्लेषण भी करें। एक रिपोर्ट लिखो। शैक्षणिक संकेत वन, विषय का परिचय देने के लिए शिक्षक मनोवैज्ञानिक निर्माणों जैसे बुद्धि, व्यक्तित्व, योग्यता, मूल्यों आदि पर चर्चा शुरू कर सकता है। टू, अध्याय में चर्चा की गई विभिन्न मनोवैज्ञानिक विशेषताओं का परिचय देने के लिए शिक्षक को छात्रों के अनुभवों से सीखना चाहिए। थ्री, विभिन्न परीक्षणों के कुछ नमूना आइटम शिक्षक द्वारा एकत्र किए जाने वाले छात्रों को उनकी रुचि पैदा करने के लिए दिए जा सकते हैं। फोर, छात्रों को गतिविधियों को पूरा करने के लिए प्रोत्साहित करें और व्यक्तिगत रूप से या समूहों में स्वयं गतिविधियों को डिजाइन करने के लिए भी प्रोत्साहित करें। गतिविधियों के पूरा होने पर छात्रों द्वारा किए गए अवलोकनों पर कक्षा में चर्चा शुरू करें। फाइव, विद्यार्थियों को अवधारणाओं को अपने वास्तविक जीवन के अनुभवों से जोड़ने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। भावनात्मक रूप से बुद्धिमान व्यक्तियों की विशेषताएं अपनी भावनाओं और भावनाओं को समझें और उनके प्रति संवेदनशील बने। दूसरों की शारीरिक भाषा, आवाज और स्वर और चेहरे के भावों को ध्यान में रखते हुए उनमें विभिन्न प्रकार की भावनाओं को समझें और उनके प्रति संवेदनशील बने। अपनी भावनाओं को अपने विचारों से संबंधित करें ताकि आप समस्याओं को हल करते समय और निर्णय लेते समय उन्हें ध्यान में रख सकें। अपनी भावनाओं की प्रकृति और तीव्रता के शक्तिशाली प्रभाव को समझें। सद्भाव और शांति प्राप्त करने के लिए स्वयं और दूसरों के साथ व्यवहार करते समय अपनी भावनाओं और उनकी अभिव्यक्तियों को नियंत्रित और नियंत्रित करें।